लुट लॉट लॉर्ण टू कोड यह बहुत ही कॉमन कोईरी है क्यों क्यूंकि यार सब लोग पाथ बता देते हैं कि यह करना है इस और में करना है अब उसमें टाइम कितना लगे का वो नहीं बताते हैं मुझे गहले चली करने में इसलya कहने हैं इससे कि मिल्कानिंग करने में असानी हो कि उसके वाद में करूंना या पता आउयका की समार्ट नता रांगें अड op questions करने चाहिए हमें per topic वो सब कुछ मैं बताने वाला हूँ तो enter करेना and you will get to know all of these things and अगर पसंद है वीडियो तो like and share भी कर देना अपने friends के साथ उनके लिए भी बहुत useful होगी यह चीज and definitely subscribe अगर तुम ध्यान से देखोगे तो सबसे पहले ना यहां पर एक clear करने चाहता हूँ मैंने assume करा है कि तुम weekday पर 3-4 घंटे per day दे रहो since you are a college student तो college कभी time जाता है तो 3-4 घंटे हमें तब देने पड़ेंगे and उसके बाद weekend पर हम 6-7 घंटे अराम से दे सकते हैं इसे जादा दे दोगे तो बहुत अच्छी बात है बट अगर इतना दे रहे हो तो उसे जाब से तुम्हारा यह cover हो जाएगा यहां पर एक link है जहां पर तुम जाके सीख सकते हो चीज़े practice कर सकते हो you can explore that यह मेरे एक topic है यहां मैंने सारे के सारे topic लिख रखे हैं यह सारे के सारे topic वाली चीज़े हैं मैंने हर topic के आगे कि उसमें कितने minimum days लगेंगे for a very smart person जो बहुत तेज है जिसका दिमाग उसको कितने दन लगेंगे and for an ordinary person maximum दिन उसमें कितने लगेंगे हमें उस topic में कितने number of questions करने है वो मैंने इस column में लिखता है तो एक perfect सी sheet है यह topics है इतने minimum दिन लगेंगे लगेंगे for a very smart person अगर maximum days है तो मतब ordinary person के लिए इतने में हो जाना चीज़े कोई बात नहीं कभी-कभी नहीं होगा तो कोई बात नहीं कोई और topic जल्दी हो जाए और किसी topic में जाए टाइम लगे तो चलो एक बारी start करते है और सबसे पहले basics of programming की बात करते है कि जब start करते है तो यह सब करना होता है मतलब data types वगरा सीखना होता है conditional सीखने होता है loop सीखना होता है तो अगर मैं data types की बात करो मुझे लगता है उसमें दो दिन में थोड़ा समझ में आ जाता है कि अच्छा code start कैसे करते है int i equal to one का मतलब क्या है तो दो दिन में generally यह हो जाता है और maximum में तीन दिन किसी ordinary person यह थोड़ा time लग रहा है तो like if else वगरा उसके थोड़े से सीखना होता है कि यार यह होगा तो क्या होगा and अगर if में यह change कर दो तो क्या होगा तो ठीक है smart person के लिए दो दिन में वो cover कर लेता है अब अगर किसी को थोड़ा time लगा तो मैं इसको चार दिन दे रख्या है तो यह चार दिन टाइपस में हो जाएगा loops है like for loop हो गया while loop हो गया do while हो गया थोड़े loops सीखने होते है कि यार अगर एक ही मलब print करने है 1 to 10 numbers या 1 to 100 numbers तो कैसे होता है तो जब start करते है तो शूरू में थोड़ा सा time लगता है तो चार दिन लगेंगे एक स्मार्ट परसन को करने में और उसको 6 दिन लगेंगे ऐसी functions की बात करें तो functions में भी थोड़ा सा जब इनी में जो उनसे तुमने questions करें ना तुमने बहुत सारे कर रहा हूँ है चेक नंबर इस प्राइम अब मैं उसको functions के थू करूंगा तो कहीं ना कहीं जो उपर questions करें उनी में ही कुछ तीन दिन लगा के स्मार्ट बंदा कर लेता और पास दिन लगा के थोड़ा एक average बंदा भी कर लेता तो I think cover हो जाता है और इनके questions कुछ 15 के आसपस questions कर लो I think that will cover फिर थोड़ा सा basics of arrays वगर पढ़ना होता है क्या होता है कैसे declare करते हैं कैसे print करते हैं इसको तो ऐसी कुछ 10 questions basic basic से करने होते है चार दिन में स्मार्ट बंदे के लिए हो जाता है वाट अगर डिले भी हो थोड़ा जाता तो 6 दिन में हो जाता है तो टोड़ा एंचन नहीं है similarly multi-dimensional arrays तो तीन और पाच दिन उसके आप से देख लो and this will be done strings का कर तुम देखोगे string में बहुत जादा मुश्किल आती नहीं है क्योंकि अगर basic arrays आ जाता है तो string is just for characters तो जादा मुश्किल नहीं आती तो दो दिन में हो जाता है और अगर कोई थोड़ा सा ordinary है तो चार दिन मे कर लेगा and साथ question क्या सपस कर लो strings में clarity हो जाएगी यह एक important है oops concepts यह बहुत अच्छे दे कर ले ना oops concepts में मतलब समझ में आता है कि यार classes कैसे declare करते है na polymorphism क्या होता है यह सब थोड़ी बहुत चीज़े समझ में आनी चाहिए तो जाके हम थोड़ा अच्छा code कर पाते है ज कुछ questions आदा नी करने हो तो थोड़ा concept सीखना होता है तो पाच questions भी कर लोगे उसके बाद concept है break and revise का break and revise का मतलब क्या है यार break मतलब अब मैंने इत्ता कुछ सीख लिया तो थोड़ा सा हमार को break लेना है मतलब एक साथ सारनी सीखना है थोड़ा सा break देंगे थोड़ा सा light हो और जो भी सीखा था उसको एक बड़ी revise करेंगे कि उपर कौन कौन से questions नहीं हो है या कौन सा topic hard रखा था उसका 2-3 questions और कर लिया वैसे वाला करना होता है तो 5 दिन का break लेलो for a very smart person और एक ordinary person 8 दिन का ले सकता है कि यार बहुत साथा मैनत करी थी तो इसका लिए नहीं पूरा खाली बैट जाओ तो अगर जैसे speed breaker होता है कि यार थोड़ा सा रुक जाओ right speed थोड़ी कम कर लो मतब जिससे की आगे थोड़ा सा अच्छे से गाड़ी और अच्छे से चलता है similarly हाँ पर है कि थोड़ा सा यार देख दे दो खुद को थोड़ा सा reward दे दो पुरानी जो इस दिन में basics of programming तो हो जाएगा अगर कोई ordinary person है तो उसका 50 दिन में हो जाएगा and total number of questions उसने कुछ 87, 90 के आसपास कर ली होगे which is a great start मतलब तो एक देड़ महिने में overall तुम अगर average हो तो एक देड़ महिने में basics of programming कर लोगे ठीक है this was about the basics of programming अब next part आता है basics of data structures and algorithms basics of data structures and algorithms करने के लिए सबसे पहले हमे time and space complexity सीखना होता है तो उपर जो कर रहे थे वह हम बस code लिखना सीख रहे थे हम कैसे optimize code लिखते है वो अब सीखेंगे data structures and algorithms पे तो इसका wait करना होगा and अब सीखेंगे time and space complexity जो भी उपर code करा था उसमें भाई कितना time लगता है वो सब सीखेंगे जैसे arrays में तुमने selection sort करा होगा तो selection sort n square क्यों होता है तो वो जो भी चीज़े सीखी है वो यहां पर apply करके हमें पता लगेगा कि हमने जो भी उपर code करा था उसमें कितना time लग रहा था है ना तो दो दिन में हो जाता है for a smart person और यह तीन दिन में हो जाएगा for an ordinary person दस questions के आसपस कर लो तुम्हें enough clarity हो जाएगी फिर उसके बाद हम करते है arrays and strings के hard questions यह ना उस भी थोड़ा सा time लगता है विकाज तुम पहली बारी complexity वाई सोच ले होते हो तो चार दिन लग जाते हैं एक smart person के लिए और थोड़ा सा जो ordinary person होते हो उनके लिए 6 दिन लग जाएंगे कोई बात नहीं बढ़िया है वर्थित है यहना 15 questions के आसपस करेंगे हमें समझ में आ जाएगा अच्छा optimize को ऐसे सोचते है फिर हम basic recursion करेंगे recursion बहुत important concept होता है आ अच्छे से समझेंगे इसकी पीछे क्या हो रहा है और फिर हम advanced recursion की problems करेंगे थोड़ी सी harder problems जिसमें काफी time लगेगा तो smart person को भी साथ दिन लग सकते हैं तो 11 दिन के असपस लग सकते हैं and number of questions तुमें 15 के असपस करने हैं उनमें अच्छे से clarity से करना है कि यार अच्छा हो यहाँ पर मैंने पिछली पास दिन का दिया था यहाँ पर मैं साथ दिन का दे रहा हूं कोई बात नहीं थोड़ा time ले लो अच्छे से grasp कर लो concepts और यह ordinary person यहाँ दस दिन ले सकता है तो total days तुम अब 54th day पर आ गए हो and you have covered till recursion which is a great speed बता दो महीने में recursion type आ जाता है अगर ए यह basics of data structures and algorithms हो गया देखो यहाँ लिंक पर जाके तुम हमेशे practice कर सकते हो वह मैंने top पर डाल रखा है ठीक है फिर अब बात करते हैं जो important data structures होते हैं कि पढ़ने ही पढ़ने है इसके बिना तो काम ही नहीं होगा तो वह कौन से होते हैं एक होता है link list एक होता है stacks and queues एक होता 3 दिन लगेंगे binary trees में 4 दिन लगते हैं because नया concept आता recursion से BST के थोड़े hard questions होते हैं तो 5 दिन लग जाते है minimum है ना और कोई ordinary person होगा तो उसी ratio में यहाँ देख सकते हो तो और questions हमें link list के 20 questions करने चाहिए right अच्छा खासा important concept है stacks and queues का ठीक है बहुत जादा questions आते नहीं है तो 15 पंदरा question भी कर लें तो हमें समझ में आता है binary tree और BST सिमिलर से concept है तो overall अगर तुम देखो के 15 प्लस 20 35 questions के आसपास हम trees में कर रहे हैं अच्छा कासी चीज़े सीख गए है यह सबसे important data structures है after errors and strings जो interviews में आते हैं तो यह तो अच्छे से करी लेने चाहिए इसको करने के बाद हम फिर से break देंगे खुद को स्मार्ट परसन साथ दिन का देगा यह दस दिन का देगा और थोड़े 15 questions कर लेंगे जो अलग से questions होंगे वनना पुराने questions कर लेंगे है तो अगर तुम देखो के तो टोटल अभी तक तुम 77 days तक smart person आ चुका है 137 days ordinary person दे चुका है और हमने 232 questions कर ली है कितनी amazing feeling यार इतने सारे questions कर ली है और most important चीज़े तुमने यहां तक कर ली है अब उसकी बाद आते हैं जो advanced data structures होते हैं जो करने इसको skip नहीं कर सकते हैं हो गया प्राइटी क्यूज हो गया and algorithm भी a dynamic programming बहुत important टॉपिक है इंटर्व्यूस के प्रस्पेक्टिव से भी और competent programming के प्रस्पेक्टिव से भी and as a programmer तो आने चाहिए है तो हैश मैं पर सम्तिंग इसमें इंप्लिमेंटेशन हैश मैं बगरा करते हैं और arrays में बहुत सारे questions में हैश में यूज कर रहा होता है तो थोड़ा उन questions के रहुन रहते हैं तो तीन दिन लगते हैं इसमें किसी के लिए और पास दिन तक दे सकते हो ठोड़ा मुश्किल concept होता है एकदम grasp करना मुश्किल लगता है तो पास दिन लगते हैं और dynamic programming तो बहुत important concept है वहां पर 9 दि तो लगेंगी किसी smart person को भी और अगर कोई थोड़ा ओडिनरी है उसको 18 दिन लगेंगे तो मैंने दी है उसको 18 दिन लगेंगे और questions यहां 20 के आसपस करने पड़ेंगे उसी ratio में questions है उसके बाद खुद को break देंगे यहां पर मैंने लंबा break दिया है 10 दिन का break दिया है क्यों अब वो comparatively सई stage पर आगे यहां तक ठीक है बट यहां पर आने के बाद अब वो decent level की stage पर आजाते हैं दोनों मैं मानतों बराबर हो जाते हैं तो ठीक है उतना break के जरूत नहीं है और number of questions हमने 15 के आसपस कर लिए उसमें तो अगर आप तुम देखोगे 104 days में और 178 days में तो और यहां सवा तीन महीने में आसपस तुमारा जो data structures में चाहिए इंटर्यूस के लिए mostly वो तुमारा cover हो चुका है अब नीचे जो है न वो extra topics है जो इसके बात करेंगे हैं यहां तक अगर कर लिया तो तुम देखो 6 महीने में जो ordinary person है वो भी cover हो गया और 17 महीने में आसपस एक smart person भी cover हो गया है और हमने 287 questions कर लिया है good amount of questions कर लिया है कि हमारा confidence अच्छा हो जाना चाहिए इसके लावे कुछ other important topics है जैसे tries होता है ग्रीडियल को औरतम सीखना binary search की काफी सारी applications होती है वो कर सकते हो bit manipulation, dq, dq बहुत hot topic हो गया है यह कुछ extra topics है मैंने उसकी भी days लिख दी है accordingly है ना तो अगर तुम देखो के अगर इनको भी करोगे तो 124 दिनों में यह overall हो जाएगा और 218 दिनों में यह वाला खतम हो जाए महिने में और यहां तक करते है तो यह वाला 6 महिने में पर अगर यह वाले topics भी करते है तो एक महिने और दे दिया मतलब यहां 4 महिने हो गए यहां 7 महिने में और overall हमने 300 questions कवर कर लिए मैं guarantee लेता हूं तुम्हें coding करनी आ गई तुम्हें data structure algorithm से अच्छे से आ गया तुमारा तो अगर overall यह follow कर लेते हो अच्छे से तुम्हारा को code करना आ जाएगा तुम्हार को पता है कहां से practice कर सकते हो यहां से practice कर सकते हो कहीं और से कर लो बट यह सारे topics within this time कर लो तुम्हारा को अच्छे से code करना आ जाएगा तो I think इस sheet से तुम्हारा answer solve हो गया है that how long does it take to learn coding मैं यह sheet का link description में attach कर दूँगा फुरा दंग से अपने time table में set कर लो and try to follow this अच्छे से DSN algo कर लेंगे and forward देंगे okay great thank you what helped me becoming good at data structures and algorithms and तुम लोग relate भी कर पाऊगे because I am the one जिसने जैसे 11th and 12th में computer science नहीं पड़ी थी है ना and college के first year में वही यह शुन कानित कर गए एक latest ebook आती है और college में जो हो रहो होता है वही करा था बट उसके बाद आया है followed some path और मैंने कुछ rules के साथ अपनी तयारी करी थी which helped me becoming great at data structures and algorithms तो मैं ऐसी आज 10 चीजे बताने वाला हूं जो अगर तुम भी follow करोगे तो तुम्हारी journey में भी बहुत हल्क होगा और तुम भी forward होगे data structures and algorithms को तो enter करेना and you will know all of these things और अगर पसंद आया वीडियो तो like and share कर देने अपने friends के साथ and definitely subscribe रोगे तो पहले first point से start करते है so the first point is कि I was clear about 8 months of investment in programming मतलब मैं data structures and algorithms में clear था कि यार क्यूंकि मैंने पहले से नहीं पढ़ावा तो मुझे 8 महीने देने पढ़ेंगे to excellent data structures and algorithms and this clarity helped me कि first year end हुआ है ना तो मैंने first year end होने पे June से लेकर December तर January तक मैंने पूरा data structure and algorithms पे ध्यान दिया है मतलब second semester end होने से third semester end होने तक पूरा मैंने data structure and algorithms कर रहा था और कुछ नहीं करा था so that helped me really well because उसके मैंने कुछ दिमांग नहीं लगाया कि मैं कुछ और करूंगा नहीं करूंगा बट data structures and algorithms ही करूंगा okay so this clarity helped me a lot and तुम लोग भी जब तयारी कर रहे हो data structure and algorithms की कुछ और मत करना केवल DS and algorithms पे ध्यान देना okay so second point is I made my fundamentals very strong देखो मैं शुरू में बहुत स्लो था मुझे बहुत दीजे से समझ आती चीजे बट मेरको एक चीज का ध्यान था यार बेसिक अच्छे से खरने होते है तब ही तुम advanced चीजे समझ पाते हो तो जो basic fundamentals होते है functions हो गए loops हो गए patterns के questions हो गए oops के concepts होगा या वो मैंने बहुत अच्छे से करे थे और मैं बता रहो तुम्हें basic महीं मुझे दो महीने लग गए थे मुझे time लगता था बहुत सारे errors आते हैं मैं resolve करता था but I was clear कि यार बे strong रखना पड़ेगा और तभी मैं advanced चीजे कर पा हूँ और मेरे very strong की वैसे मुझे आज भी help करता है क्योंकि अगर तुम अच्छे से चीजों को समझ पाते हो तो शुरू में दो महीने tension मत लेना basics जो है उनको बहुत अच्छे से कर लेना कि तुम्हें पता हो न अच्छी कि memory allocation पीछे कैसे हो रहा है पूरी clarity हो नीचे दिमाग में that will help you in later on advanced data structures like trees graph जब पढ़ रहोंगे न तो जो basic वाली चीज अगर अच्छी होटे तो वहां पर भी अच्छे से समझ आपाता है I think this helped me really becoming great in data sectional algorithms मैं हर topic के शुरू के 2 questions में पूरा dry run करता था कि ये question solve कैसे हुआ चाहे वो recursion का question हो चाहे वो binary 3 का question हो चाहे वो array का question हो हर topic के शुरू के शुरू के 2 question में pen and paper को use करता था I equal to 1 के लिए कैसे चल रहा है I equal to 2 के लिए कैसे चल रहा है I equal to 3 के लिए क्या हो रहा है उसने मेरा base बहुत अच्छा कर दिया और मेरे को पूरी clarity हो जाते थे कि ये question कैसे solve हो है So I will highly recommend you इसमें आलस मत करना हर topic के जो तुम 2 question करते हो न शुरू के उसको dry run अच्छे से कर लेना कि इसके पीछे क्या क्या हो पूर लोग compiler पे भी कर पाते है बट मेरे को लगता है मेरे लिए pen and paper ने बहुत help करी थी पूरा मैं लिख लिख के करता था and that helped me really well कि मेरे को हर topic की clarity हो तो dry run को तुम छोड़ना मत बहुत इंपोर्टन टेक्नीक है जो तुमें हर बारी help करें तो फॉर्थ पॉइंट is slow speed of writing code बट effective तो मतलब मैं जब code लिखता था तो मैं बहुत slow था क्योंकि मैं फाल्टो का code नहीं लिखता था ऐसा नहीं है कि मुझे नहीं समझ में आ रहा हूं मैं recommend करूंगा जो code लिख रहे हो उसके पीछे सोचो फाल्टो का code नहीं लिखो अगर तुम्हें नहीं समय में है वहीं रुख जाओ slow is okay बट अगर शुरू में वह पूरा clarity से code लिख लोगना तो बाद में तुम थेस भी लिख पाऊ गहीं क्योंकि वह clarity शुरू में होना बहुत जरूरी है तो slow speed से मत दरना बट जो लिख रहे हो उसके पुरा ध्यान दे देना कि मुझे समझ में आ रहा है कि इसके पीछे क्या हो रहा है अगर मैं अपने दोस्तों की बात करूँ बहुत सरे लोग उने 11th 12 पे पड़के आए वे थे बहुत सरे लोग कॉलेज के फर्स यह में प्रोग्रामिंग कर रहे थे मैंने उसके बात स्राट करी थी ओविस्की मुझे बहुत आ गए तो लोग लर्निंग भी करते क्योंकि मैं यह स्लो था राइट मैं एरे पर होता था वह लोगी निकलिस पड़ रहो थे बट मैं उनसे कंपेर नहीं करता था विकोज यह से मैं ने फर्स पर्स नंबे बोला कि आट पर नहीं देग रिडिए आई वस क्लियर कि मैं थोड़ा वहूं बट सीखूंगा और अच्छे तो अपने आपको इंप्रूफ करते रहो दूसर से comparison मत करो this will help you really well because अगर तुम दूसर से compare करो भी वो तुमारी preparation को hamper ही करेगा है नो नुकसान ही करेगा पायदा नहीं होगा उससे तो अपने पे ध्यान दो अपना code करो और अपनी चीज़े अच्छे से सीखो ठीक है ना तो six point is कि यार मैं regular breaks लेता था after some time I think that helped me really well as well breaks का मतलब क्या है कि जैसे मैंने arrays and strings पढ़ ले वादर जैसे मैंने basics पढ़ ले थे शुरू के दो मेने तो मैने दो दिन अब chill मारा था कि यार ठीक है सीख लिया बहुत को चीख लिया नहीं चीज़े सीख लिया दो दिन इसे कुछ एडवांस topics आते है वहां पर तो regular breaks बहुत जरूरी हो जाता है कैसे linkless पढ़ लिया कि यार अच्छे से तैयारी ब्यूरी होती है और regular breaks भी मिल रहे होते हैं ऐसी एडवांस topics जब आते हैं ग्राफ का पूरा topic पढ़ने के बाद इतना सब कुछ पढ़ चुके हो ब्रेक चाहिए यार मैं ही पढ़ूंगा अब कुछ एना तो वह जरूरी है regular breaks लो and that will help me in your preparation ठीक ठीक है stacks and queues पे चला गया trees पे चला गया बट linkless अगर revise करना है तो बीच में test दे दिया जिसमें linkless का question आ गया नहीं समिझ में है तो linkless को एक बरी दिमाग लगा लिया और उस question को solve कर लिया बट ऐसा नहीं है कि topic बट कम है ना तो नए topics भी पढ़े जा रहो और old topics को revise कर रहा हो through test तो अटकना मत पढ़ते रहना पढ़ते रहना और old topics को revise करते रहना through test ठीक है I think यह गलती हो जाते है कि हम लोग आगे भड़ी नहीं पाते रुख जाते है यार linkless में 20 question में भी confidence नहीं चलना होते है आगे है ना रुखना नहीं है तो चलते रहो और पुराने questions को revise करो because आगे वाले data section में लिंक लिस कहीं नहीं कहीं काम आएगी यह आगे वाले data section में trees कहीं नहीं कहीं काम आएगा तो वहाँ पर division भी हो जाएगी तो चलते रहो चलते रहो and that will help you in your preparation the next point is I think that helped me really well as well कि single source मैं केवल एक ही source से पढ़ता था है ना मैंने यह नहीं करा कि मैं यह चीज़ यहाँ website से पढ़ लेता हूँ यहाँ website से पढ़ लेता हूँ उससे बहुत एमपर होती है preparation में को clear था मिरको 8 मेने देने है और मैं इसी source से पढ़ूँगा तुम लोगो भी clarity कोई भी source सुन लो अब उसी पढ़ूँगा इधर उधर मत जाना है कोई चीज किसी तरही से explain करीवी है किसी और ने किसी और तरीके से करीवी है नहीं समझ में आता अगर कोई भी source पकड़ लिया है उसी से सीखूँगा उसी से पूरे 8 मीने रहा हूँगा उसके बाद देख सोर्स रियली है ना नेक्स पॉइंट इस नो प्लेस्मेंट माइंड से एक चीज मेरे दिवाग में क्लियर थी मैं पढ़ा ही तो प्लेस्मेंट के लिए कर रहा हूँ है ना बट जब मैं लर्निंग कर रहा हूं तब मैं प्लेस्मेंट की बारे में नहीं सोचूँगा यह टा नहीं दिमाग लगाता था यह Amazon के question है Google के question है नहीं मैं केवल और केवल तयारी पर ध्यान देता था मुझे यह topics करने है यह questions करने है and मैं इससे फिर और बेटर हो जाओंगा फिर उसके बाद मैंने कुछ और questions कर लिया मैं उससे और बेटर हो जाओंगा placement mindset से नहीं करता था obviously after 8 months में को clarity हो गए थी कि मेरे पस confidence आ गया है अब मैं DSNL के questions तो पक्का solve कर लूँगा अब उससे best company निकलेगी नहीं निकलेगी वो बात की बात है अब मैं उसमें द्यान नहीं देथा था I think that helped me really well because उमरा focus पूरा learning पर होता है और तुम इधर उधर की चीजों के बारे में नहीं सोच रहे हो and the last point but not the least like 8 months was for learning but ऐसा नहीं मैंने उसके बाद छोड़ दिया उसके बाद ही मैं regular practice करता रहा कि 5-6 questions परवीत कर रहा हूं मैंने और skills चीखी android development चीखा but data structural algorithms नहीं छोड़ा वो ही चीज तुम्हें बढ़िया बनाईगी data structural algorithms में उसको छोड़ना नहीं है because placement के time या कहीं भी data structural algorithms सबसे ज़्यादा matter करते हैं because दो interviews तो हो नहीं है तो उसको छोड़ना मत लगे रहना and उसमें फिर क्या होगा DSNLGO में और अच्छे होते रहोगे और कोई ना कोई extra skill भी आ जाएगे So these were the 10 things जो मेरे को बहुत help करी during my preparation I think तुमारी भी कोई suggestion होगी तो मेरे को comment box में बताओ I will be happy to hear that और कोई दिक्कते आ रही है तो वो भी पूछो I will be happy to answer that ठीक है बड़ यह 10 चीज़े अच्छे से follow कर लेना और preparation में focus करना और तुम DSNLGO में एक्तम forward दो ठीक है चलो good luck How to practice these data structures and algorithms स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले तो जब तुम स्टार्ट कर रहे हो learning data structure and algorithms अपने attitude को change करना पड़ेगा अपने आप से बोल दो या में से तो भी कोई expectation नहीं है कि मैं हर interview problem solve कर लेता हूं क्या क्या मैं Amazon की problem solve कर लूँगा Google की problem solve कर लूँगा कुछ नहीं सोचूंगा इस बारे में अभी अभी मैं क्या सोचूंगा यार मुझे तो न मैं learning phase में हूं मैं तो अभी सीख रहा हूं मैं data structure and algorithms के questions practice करूंगा मुझे नहीं पड़ता हूं किस company में आया है कहां से आया है मेरे को बता है मुझे सीखना है और मेरे को अपनी problem solving ability को बढ़ाना है data structure algorithm होता वही है सब लोग arrays पढ़ते हैं strings पढ़ते हैं link list पढ़ते हैं stats पढ़ते हैं queues, trees, hash map, practicals, graphs और algorithms में recursion and dynamic problem ठीक है पढ़ते सब लोग यही है अब पढ़ने का एक तरीका होता है जो differentiate करता है कि तुम अच्छे होगे या कम अच्छे होगे तो अच्छे होने के लिए ना अपसे बहले तो हर data structure algorithm में दो चीज़े सीखने होते हैं one is the implementation part कि अगर मैं stack बोल रहा हूं तो stack में अगर push or pop operation है वो order of one चलते हैं तो तुम्हें पता होना च्छे हो कैसे चलते हैं क्या हो रहा होता है उसके पीछे प्राइटी क्यू में अगर minimum operation log in में आ जाता है तो वो कैसे आ जाता है यह सब idea होना च्छे यह implementation part है तो जब भी कोई नया data structure सीखो तो उसको देखो उसके पीछे वो कैसे बना है जो मैंने बता है उनी data structure की implementation अच्छे से सीखो और फिर हर data structure algorithm की application करने है कि 30 question में array के करूंगा 30 question में link list के करूंगा 30 question में stacks के करूंगा 30 question में queues के करूंगा 30 question में graphs के करूंगा ऐसे करकर के मेरे overall मुझे 300 से 300 questions को solve करने अब you will ask कि solve कैसे करने है right how will I practice these questions मुझे पता लग दिया मुझे यह सब करने है अब पहली बत तो वो 30 question का distribution अच्छा होना चीए जिस भी platform पे तुम practice कर रहे हो कौन से easy है कौन से medium है कौन से hard है तो अगर तुम array के पकड़ रहे हो 30 questions ideally the distribution should be 10 easy 15 medium और 5 hard questions array के मैं चुनलूंगा link list के मैं further 30 questions चुनलूंगा जिसमें 10 easy 15 medium और 5 hard questions ठीक है हर topic में ऐसे-ऐसे मैं questions को practice करने है और order यह रखूंगा जब मैं link list की questions कर रहा हूं तो पहले easy वाले फिर medium वाले और फिर hard वाले किसी order में जाना बीच में गड़वड करना है ना लोग यह गड़वड कर देते यह questions मुझ ckaीं है नहीं वआ question 2 गंटे अच्ठे से दो अकर सुभेड बैटे हो तो सुभे 2 गंटे अच्छी से दो लगाँ pen & paper के सात question को solve pen & paper के बिना मत करो नहीं होग और विग्दम फ्रेश माइंड से सोचने की कोशिश करो, दो गंटे और तो, उन दो गंटों में अच्छा हो जाता है, तो बहुत अच्छी बात है, हो गया, नहीं हुआ, तो उसको अब छोड़ दो, अगले दिन सुबह पकड़ो, और अब तुम सॉल नहीं करोगे, तुम उस को ना अब 20 दिन बाद दुबारा करोगे, वो बहुत जरूरी है, यह इस चीज में आलस मत करना, यही तुम्हें ग्रेट और गुड में डिफ्रेंशेट करेगे, तो तुम जब 20 दिन बाद उस को जब भुक माग करोगे, और तब दुबारा करोगे, तो तुम्हें मोस्ट वो एक नई प्रॉलम की तरही लगेगा, क्योंकि तुम्हें मारा माइन की तेज नहीं चलता, वीस दिन बाद भूल जाते हैं, फिर से वही स्ट्राटेजी फॉलो करोगे, हो सकता है, नहीं हो, मुझसे नहीं होते थे 80% कोशन, 50% कोशन सेकंड टाइम भी नहीं होते थे, त हुआ के तुमारा करो, क्योंकि इस नॉट अपाउट व्लणिंग आदेग जाते हैं, तो यह हर रहत युट्र अच बाद के कोशन में हर 30 कोशन में यह फॉलो करना पड़ेगा, और जब तुमारे पास वो 300 कोशन का बैंक हो जाएगा, तो तुमारे पास यह आएगा हीगा, अब क्या आएगा इसमें यार मेरको ना अभी भी Lite lists में confidence नहीं आ रहा या मुझे binary tree में confidence नहीं तो उसके 10 कुशन और कर लुग जिसी topic में पता होगा कि incidents ऑट मुझे इस topic में confidence नहीं और इस topic में confidence अ 20 topics तो इन topics में confidence में त्षवड़े और इसे ही करना होता है सब के अपने स्ट्राउंग पॉइंट होते हैं अपना स्ट्रॉंग पॉइंट रखो लीक पॉइंट पर काम करते रहो और विंकिली विकम ग्रेटिन डिटा स्टॉक्टर्टिर्स ग्रेट बनो गे ऐसा कभी स्टेज नहीं आएगी कि यार बोल दो मेरेको मैं तो कोई भी प्रॉलम देदो और मैं शॉल करते हूंगा फिक है वह तो यार विराट को लिये सचेन अब 10 में ची अधर में पर जीरौ बनाते है नहीं कोई नहीं בol सकता कि मैं हर मैंच में रन्रेट बना दूगा कोई नहीं बोल सकता कि मैं हर प्रॉलम को स्ट्रॉल करते तो तो हमें बहुत सारी प्रैक्टिस करनी होगी हम एक स्टेज पर आ जाएंगी हम बोल सकेंगे हमसे ना 90% 95% पर जाती है तो बहुत से स्टेज पर आ गए हो और उसके बाद जाके तुम अपनी अप्रैक्टिस करो कि मुझे Amazon के करने हैं या मुझे Google के इंटर्वी कोश्चंस करने हैं आफ्टर यू फुल फिल्फिल यॉर बैंक नाओ यू व कॉंफिटेंस की मैंने यार एक 300-300 कोश्चंस का बैंक कर लिया अब मैं फर्दर रोज 2-3 घंटे दला आगा के कोश्चंस कर रहा हो Amazon के कोश्चंस कर रहा हूं Google के कोश्चंस कर रहा हूं Facebook के कुश्चंस कर रहा हूं जिससे की मैं बहुत अच्छा हो जाओं Data Structures and Algorithms पे तो मैंने इसकंदर सब कुछ कवर कर दिया कि तुम्हें कैसे तयारी करनी होती है कैसे solution देखने है कैसे time invest करना है and if you follow the strategy for 5-6 months तुम बहुत अच्छे हो जाओगे Data St तर दो आनने अच्छान और प्रतुम सेचंद पे है and you will come out with of sips okay thank you so it's session iana all about the most important topic for intermediate avenues data structures बतलब किस order में करने चाहिए, कॉन ने टोपिक्स करने चाहिए, कॉन से मस्ड़्ो पोछिं ने है, कॉन से मस्ड़्ो अल्गॉरितम से, कॉन से extra topics विच्छी ने नगॉर फॉरिज्ट्रवुज और इस अगर पूरे पात को तुमने फॉलो कर लिया, तो I take a guarantee, data structures and algorithms तो एकदम पूर्द होगे इस पूरे पाथ को एंद तक देख लो और इस पूरे पाथ को फॉलो कर लो and you will become great in data structures and data start करने से पहले मुझे दो चीजे कन्वे करने है first is like and share कर दिया कर दिया कर दिया कर दिया कर दिया वीडियो अपने प्रेंड्स के साथ so that वह भी देख लिया and उनके भी help हो जाए and definitely subscribe आवर चैनल we do upload lot of helping videos which will be very very helpful okay so this is the first thing, second thing is I want to convey the information regarding scholarship test which will be in coding in jazz, it will be for foundation courses as well and advanced courses as well foundation course means basic data structures course, it is also scholarship test and advanced courses like android course, web development course, machine learning, competitive programming in sub course के लिए भी scholarship test है foundation के लिए 26th April को है, advanced के लिए 27th April को है, minimum scholarships लिए 500 तो मिली जाएगी और अगर test में अच्छा कर दो के तो और भी तो लिंक जो है वो description में होगा and वहां से रह पर कर सकते है, okay so now we are on the path and I want to share my screen with you I have written a whole, follow the whole path and we will become great in data structures okay so this is a practice link that is absolutely free on our platform named Code Studio वहां जाके तुम पूरा प्रैक्टिस कर सकते हो, यह जो मैंने यहां लिखागा है वही same order है वहां पर बस मैं यहां यह बता रहो यह करना है and कर तुम हां सकते है okay, now what do we do? Arrays and Strings से start करना, सबसे पहले Arrays and Strings को करना है and Arrays and Strings को करना है and Arrays and Strings के पहले basic questions करना है like sum of all the elements of Arrays Strings के भी कुछ basic questions करोगे and उसके बाद कुछ Algorithms लगाओगे sort-0-1-2 का question सोना होगा वह बहुत ही interesting algorithm है and बहुत questions के उस होती है Sliding Window Algorithm बहुत ही interesting algorithm है and बहुत questions के उस होती है and two pointers जो हम एक start में रखना, एक end में रखना या दो pointer साथ में चलाना like in English में करते हैं slow and fast pointers वैसे वाले जो होती है यह सब चीज़े करेंगे Arrays and Strings में and हमारक को फोड़ी बहुत algorithm साजेंगे and Arrays and Strings से बहुत सारी problems solve करेंगे so overall इसके अंदर हमें 25-30 problems solve करनी होगी and we will become good in Arrays and Strings सबसे पहले इसी data structures के questions को solve करेंगे पर मुल्टी-डिमेंशल Arrays पर आते हैं 2-D Arrays generally 2-D Arrays भी होते हैं 3-D Arrays के तो questions नहीं होते हैं तो इसके अंदर क्या है traversal-based problems पहले हमें करने हैं 2-D Array में यार waveform में traversal करने हैं waveform पहले ऐसे फिर ऐसे उपर से नीचे पर नीचे सोपर फिर उपर से नीचे सोपर तो ऐसे traverse करने हैं या एक spiral order होते हैं तो traversal-based वाले questions बहुत इंपोर्टेंट होते हैं जरले 2-D Arrays के बहुत इंपोर्टेंट होते हैं उसके बाद रोटेशन-based problems कि मेरे को एक matrix दीवन उसका तो इसमें कैसे करूँ हैं तो मुझे कुछ रोटेट वगरा करना हो तो इस टाप के questions भी 2-D Arrays में बहुत इंट्रस्टिंग होते हैं और उन questions को हमें practice करने चाहिए उसके बाद हमें recursion and backtracking के questions करने चाहिए पहले basic recursion के questions करो विल्फुल basic factorial, fibonachi अगरा इन सब में अच्छे हो जाओ तो divide and conquer जो generally merge sort, quick sort में लगती है अच्छे से करो recursion का hard part मैं बताऊँगा थोड़ी देर बात करो जोसका hard part जो hard questions है वो थोड़ी देर बात करने होगे अभी नहीं करेंगे यह क्या है sorting algorithm sorting algorithm मतलब insertion sort selection sort, merge sort यह सब जो होती है na algorithms merge sort on किसवर तो यह कर लेनी चाहिए औरा इन के concepts के अच्छे होगा यह sorting algorithm होगे and हमें अच्छे से कर लेनी चाहिए उसके बाद binary search तो आना ही चाहिए अच्छे अलावा binary search की नपचछ ड़्य array per matrix per यह बहुत जगे रुगे concepts same है time complexity में कर थे तो बहुत जगे apply तो है तो भुत standard questions यह और अगरेसिव थाओस ऐसे बहुत सारे कुछ कुछ स्टानेड कोश्शन हैं पेंटर्स पारिशन प्रॉबल्म जिसमें बाइनीर सर्च लगा हो अगर अगर कुछ कोह लगाहिए हुँँजए कर लिए बहुत सारे कुछ सारे सальный तो एल अगर हम कर लेंगे तो हमारे थोड़े डीदा स्टार्श होते हैं यहां पर यह अगर तुम जाओगे लिंक पर तो यह सक तुम में देखेगा यह यह अगर तो यहां यहां कोर कि रिवर्सल में वमें क्या क्या करना है है के क्या कॉश्वान कों कुश्वान करने के यहां जाके पुरा riding pen कर थे तुम यहां स्व denial 2000 कुछ खेंगे धि Seems करना है एक Link List यहना कुछ भी चेंज हो सकते है तो Link List में अगर हम अच्छ हो जाएंगे फिर हम जाके Stacks & Queues करेंगे Stacks & Queues में पहले Implementation based वाले problem करने है कि Implement a stack using Link List Implement a stack using Aries Implement a queue using Link List तो Implementation based वाले problem and उसके बाद application based problem कि stack कहा यूज होता है उस type के problem जैसे post fix expression है बहुती common application है stack थी यहना ऐसी queue के भी बहुत सारी standard applications होती है तो उनको हम करेंगे अगे practice link पे बहुत सारी problems है वहां से अगर तुम practice कर लोगे तो you will get comfortable in stacks and queues as well फिर उसके बाद हम binary trees करें यहना binary trees में tree traversals पड़ते हैं like post order हो गया pre order हो गया in order हो गया यह सब tree traversals के around पड़ा ही करते हैं और construction of trees करना right कि मेरे को pre order given है और in order करना है तो binary tree कैसे बनेगा यहना pre order in order से बन जाता है क्या post order in order given है तो हमें construct करना है आसी tree views के बहुत सारे question होते है कि मेरे पर top view print कर दो left view print कर दो बहुत standard questions होते है और इसके अलावा कुछ standard problems और भी होते है like LCA of binary tree और check if binary tree is BST or not इस ताइक के बहुत सारी standard problems की होते है दो हम je wholegen solve कर सकते है कि अगर किसी अगर किसी आसी का pre order given है क्या उससे पूरा BST बना किसी में भी कर सते हैं like convert a BST into sorted link list अज ऐसे बहुत सारे standard questions होते है फिर वोही modification in BST, BST में कुछ change करना कि replace all the notes with the sum of their children ऐसे बहुत सारे questions होते है and our standard problems इसमें भी होते है like LCA of BST निकालना या एक होते है के-त-largest element in BST निकालना ऐसे बहुत सारे standard problems होते है तुम्हें इस लिंक पे जाओगे, तुम्हें सारी प्लम्स प्लिज़कर, कौन-कॉन सी करते हैं, फिर उसके बाद हमें प्राइटी क्यूज पुज़ए पाले डेटासर्ट के बारे में पढ़ना चीगें, उसके अंदर भी पहले कि हमान bitcoin कर was कि कि एक और उनको अग। कषेना है तुर मनने होटे बिकमेंटbyध की मिव अगर उनकोट है कि वह फ्यक्पल आपकized है अगर प्लिमेंट अशचय का आपई क्वा बना सकते हैं एंड तो बाद में और अगेन किु आ वही होत को आरे में convert करना है ऐसे बहुत सारे questions होते है और इसके अंदर एक बहुत ही standard चीज़ है K-based problem बहुत सारे है कि जैसे मरे को merge k-sorted areas merge two sorted areas तो बहुत common है बट एक होता है merge k-sorted areas तो k-sorted areas गिवन है उनको merge करना है उसके इनर generally हम heap use कर लेते है merge k-sorted link list, k-sorted link list गिवन है उनने merge करना है तो अगेन उसमें कुछ करके heap use हो जाता है या kth largest element in array बताना है तो कही ने कई हम heap use कर लेते है ऐसे बहुत सारी applications है k-based problems हमें अच्छे से कर लीनी चाही है उसमें बहुत जगे पराइटी उसके बाद हमें graph पढ़ना पढ़ना या तो यह सारा करना है तो हम प्लेस्मेंट के लिए प्रेडी पकता हो जाए तो हम प्लेसमेंट के लेए प्रेडी पकता हो जाए करना है कि मेंट के बाद कुछ MST होती है, MST की बात standard problems है, Minimum Spanning ओगेरा करके वो अथ सारी common question होते है shortest path algorithms like textual algorithms or prims algorithms, prims algorithms generally in MST में होते हैं, बाद और ही shortest path algorithms Topological sort is a very common algorithm, वो use करणी चही है तो इसके अंदर बहुत सारी प्रावलूम्स है जो हम लिंक पर जाके देख सकते हैं वहार से हम सॉल करते हैं तो इसको लास्मी करना है क्योंकि यह कापी इंटरस्टिंग बनाता है DP with arrays करेंके Τ dándर ऀर्मस करेंके लिंक करेंके अँटरस्टिंग वाहर साकनल से वहार सारी करेंके धे लिल्क में जाटरस्टिग करेंके सब्सक्रावलूम्स करेंकेती व किया alan यह कॉंक वाहा मनातीं वाह सारीत करेंके Cristian कुछ करेंके 2500 पीलिर संके करते हां इसके बाद इसके बाद जाके क्योंकि हमें सारी डेटा स्क्राइबल हो जाएंगे तो अब हम रिखार्ड रिकर्जिन एंड बैक्ट्रैकिंग के कोशिंस कर पाएंगे एंड उसको हम अच्छे से सौल कर पाएंगे यह कुछ अधर टॉपिक्स है जो बहुत इंटर्व्यू के प्रस्पेक्टिव से तुम अल्रेडी बहुत सारी जगे इसमें यूज करो गई तो है इंप्लीमेंटा है बहुत कॉमन प्रॉब्लम है वह यहां पर हमें अच्छे से कर लेने चाहिए कि हैस्माप अगर बनाना है तो वह कैसे करें त्राइज बहुत इंपोर्टेंट प्रॉटेंट के काफी कोशन सुमें काफी इंटर्व्यू में इंप्लीमेंटा त्राइडारेक्ट कोशन आजा तो यह भी हमें अच्छे से कर लेना चाहिए बिट मैनुपलेशन की काफी इंपोर्टेंट टॉपिक है उ इसकी भी काफी सारी अप्लिकेशन सुजाती है तो इसकी भी में फोड़ी पैक्रिस कलेने चाहिए यह बहुत ही हॉट टॉपिक है स्पेश्टी पर कंपनी लाइक गूगल बहुत जगे कोशन आने लगे है तो इसको इसको एक अच्छे से कर लो डबली एंड शर्कुलर लि कर लेंगे तो हम ओवराल कवर हो जाएंगे अब हमारा डेटा स्ट्रॉशनल गॉर्टरम पूरा रेडी है इंटर्यूज में जो भी पूछा जाएगा इनी सम्में से किसी ना किसी से किसी भी टाइक की अप्लिकेशन आ सकती है तो अगर इस वाले में जो अप्लिकेशन सब्सक्राइब 500 जो अगर गया इस प्रिकेशन बीच यह अप्लिकेशन हुआ कि बाल्शन हो डिकेशन olmaz फक्तव कर दो अगर यह सब खर मैद से करते हो आनना यह कर दो ग्यूस कर में में हम थेम शनी कर लिया तो थो मतमारा बिक और मियुआ एठक यह to dحد है तो इस द्यु आ structure algorithm में अच्छा हो सकते हैं, right? So, I think all of us know data structure algorithm is very important. We want to understand कैसे सीखें, तो अब basically उसके लिए बहात सारे resources है हमारे पास, and I think one of the biggest confusion is कि मैं करना चाहता हूं, बट मैं करूं कैसे हैं, right? So, that's what all I'll cover. I'll cover, I'll talk about book से कर सकते हैं क्या, blog से कर सकते हैं, YouTube से कर सकते हैं, courses कर के कर सकते हैं, like what are the different ways that I could potentially learn and then we'll sort of do a comparison, quick comparison, कि what will be effective, what does, what क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, okay? So, we'll talk about all of that, so please stay till the end of the video and you'll get all these answers. So, before I get into that, I have two small requests, one is अगर वीडियो अच्छे लगे, तो प्लीज शेर कर देना, like कर देना, and प्लीज सब्सक्राइब to the channel and along with that, another thing that I'm going to talk about is that on coming 26th and 27th, we have Coding Ninjas के 2 scholarship tests हो रहे हैं, एक foundation courses के लिए और एक advanced courses के लिए, so description में link है, so check it out, अगर interesting लगता है, if you think that is something that you want to explore, तो register कर लो, and there is a chance for you to get up to 100% scholarship in that, right, so please explore that, and चलो, अब स्टार्ट करते हैं, and let's talk about what are the different resources, right, and out of all these resources, which are the one that work, which do not work at all, थेक है, so पेली चीज़ तो मैं compare करूं कैसे, right, there are two things that we need to compare it from, पहली बात तो ये कि investment क्या है, है, अगर मैं कोई चीज़ कर रहा हूँ, मुझे उसे कुछ चाहिए, तो मेरे को, ये तो पता होना अच्छे न, मेरा input क्या है, मेरे को investment क्या करनी पड़े है, उसके लिए, investment दो टाइक क्यों सकती है, investment is of your time, right, and investment is of your money, you need to understand, दोनों ही बहुत ज़ादा important है, अगर तुम कहीं पे कोई investment नहीं है, बहुत कम पैसा लग रहा है नहीं लग रहा, बट तुम छे महीने लगा देते और कुछ output नहीं निकलता है, तो that is actually really, really bad, right, that's not what we want to achieve, मेरे उसमें तो 6 महीने खराब हो है, that's very, very expensive, so investment क्या है, दूसरी चीज़, आउटपुट आएगा के नहीं आएगा, so हमें ये दो चीज़ों के ऊपर हम बात करेंगे, सारे रिसोर्स को, कि investment की समें सादा है, और हमें आउटपुट मिल रहा है के नहीं मिल रहा है, क्योंकि अगर इसमें अच्छे नहीं होएंगे, तो हम डिवलोप्मेंट में अच्छे होना कर दो मुश्किल है, बिकॉस हम अच्छा कोड नहीं लिख रहे होंगे, हम ताइम कॉम्पलेक्सिटी अच्छी नहीं कर रहे होंगे, या फिर कॉलेज के अंदर कभी होगा, जिसके अंदर तुम डिटाक्षिल गॉरतम सीख सकते हो, similarly, हम कोई बुक खरीद सकते हैं, obviously हम कर सकते हैं, कोई बुक खरीद लेते हैं, और बुक से पढ़ लेते हैं, इन दोनों में एक बहुत बड़ी प्रॉल्बम है, ये दोनों तरीके तुम्हें थियोरी सिखा देंगे, कॉलेज में भी बहुत थियोरिटिकल होगा, तुम थियोरी सीख जाओगे, बुक खरीद होगे, बुक के अंदर थियोरी होगी बहुत जादा, तुम थियोरी समझ जाओगे, बट वो थियोरी ना किसी काम के नहीं है, जब तक हम कोड नहीं करेंगे, तब तक हम सीखनी सकते हैं, अगर मैं तुम्हें बोलू, मैठ सीख लो, और मैं तुम्हें कॉपीबें नहीं दू, सिरब पढ़ पढ़ के मैठ सीख लो, तो यार बहुत मुश्किल है ना, करने से आता है, similarly programming करने से आती है, so we need to find a way जिसमें हम एक्षली कर पाए, so problem with both of these, देखो college में तो कोई investment नहीं है, college के लिए तो जो हम पैसे दे रहे हैं, तो हमें दे नहीं है, को एंद उसमें भी output नहीं आएगा, because जब तक हम actually code नहीं करेंगे, इन से output नहीं आने माला, and एक चीज़ में बता रहा हूँ, देखो, हर चीज़ के exceptions होते हैं, है ना, सो बच्चों में से पाँच बच्चे, शाइद इन से सीख सकते हैं, मैं एक general सब के लिए बता रहा हूँ, ठीक है, तो मुझे ऐसा लगता है, college and books बहुत ज़ादा लोगों के लिए effective नहीं रहती हैं, 20%, 4%, 5% के लिए रह सकती हैं, तो प्लीज नराज बत हो ना, तुम्हारे लिए हैं effective तो बहुत बड़ी हैं, बड़ उस से ज़ादा के लिए नहीं होती, इसके बाद हमारे पास और क्या option है, अब हम आते हैं internet के दुनिया बे, हमारे पास दुनिया बर के blogs हैं, हमारे पास दुनिया बर के youtube channels हैं, videos हैं, हम बहुत सारे चिगए सीख सकते हैं, हमें क्या चीओगा, हमें चीओगा, भई में कोई 10 topic चाहिए, मैं हर एक topic पे blog पढ़ लूगा, हर एक topic पे video देख लूगा, और मैं सीख जाओगा, यार, same problem है, अब देखो, यहाँ पे investment, पैसा तो नहीं खर्च हो रहा, है ना, free है, but, time तो जा रहा है, बहुत जा रहा है, तुम 6 महीने लगा दोगे, and देखते रहोगे videos, देखते रहोगे videos, but, video देखने से नहीं होगा, किस चीओगा, actually code करने से होगा, so, सिरफ video देखने से, अगर कोई बन जाता ना, programmer में बतारो, तुम सब बन चुके होते होगी, तुम सब इतना दा टाइम, YouTube पे लगाते हैं, यो ओरड़ी, किस अब बन चुके होते होते, programmer, but उससे नहीं होगा, actually किससे होगा, जब तुम actually code करोगे, तो, so, you need to do that, you need to actually write code, that is what is going to, get to a place, जहाँ पे तुम actually seat पाऊगे, so, I honestly believe, सिर्फ YouTube वीडियोज देखके, सिर्फ ब्लॉक्स पढ़के नहीं हो पाता है, अब तुम बोल सकते हो, कि यार मैं एक काम करता हूँ, मैं एक ब्लॉक पढ़ूँगा, या एक YouTube वीडियो देखूँगा, फिर मैं सर्च करता हूँ Google पे, कि भई मेरेको, तो डाइनेमिक प्रोग्राइमिंग पे 20 प्रोग्राइमिंग पे 20 प्रोग्राइमिंग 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 प्रोग्राइम हमें अच्छे सीखा नहीं हमने उसमें क्या प्रोब्लम है उसमें ये प्रोब्लम है तो में लगे का तुम्ने कर लिया अगर सब कुछ और भी बहुत सरे रिसोर्से हैं, like you can for example enroll for some free courses, जहांपर तुम्हें at least structured content तो मिलेगा, तुम्हें मिलेगा गिया ये वीडियो देख ले, फिर ये problem कर, फिर ये problem कर, फिर ये problem कर, फिर ये video देख, फिर ये problem कर, right? Like at least you get a path. What I am trying to get to is, कि YouTube से भाइद नहीं हो पाएगा, सच में नहीं हो पाएगा, कहां से हो पाएगा, वहां से हो पाएगा, जहां पर at least हमें structured path मिलेगा, हमें पता हो ना, जिए, कि ये video देखे हैं, उसके बाद ये problems करनी है, और मैं फिर से बता रहा हूँ, होंगे 2-4-5% लोग जो YouTube से भी सीख लेंगे, तो प्लीज नराज मत हो ना, majority के लिए it does not work, तुम्हें motivation चाहिए, तुम्हें motivation के लिए videos मिल जाएगे, तुम्हें, जैसे मैं भी तुम्हें बता रहा हूँ कि कैसे कैसे करना चीए, तुम्हें ऐसी काम की वीडियो भी मिल जाएगे, but actual content, unless मैं problem कर रहा हूँ, मेरे को करते करते, एक specific problem में doubt आ रहा है, मैं YouTube पे जाओँ हूँ, मैं को बढ़िया solution मिल जाएगे, मैं उसको जाके कर सकता हूँ, that is something that I can do, that is not a problem at all, but अगर मैं सोचू, मुझे कुछ नहीं आता, और अब मेरे को करना है YouTube से तो बहुत problem है, अगर मुझे अब करना है ब्लॉग से तो बहुत problem है, so my strong recommendation, that you please realize, सिरफ पैसा investment नहीं हो रहा है, time भी investment हो रहा है, and तुम्हारे 6-8 महिने बहुत important है, इसमें जितना सीख सकते हो, तो उससे जो eventually पैसा कमाऊगे, उसका जितना अभी investment तुम्हें करना पड़ेगा, उस बहुत कम है अभी investment compared to that, okay, so now what to do, my recommendation, you should follow a structured path, उसके अंदर भी, how do I decide कि कहां से करो, उसमें भी तुम्हें free options मिल जाएंगे, paid options मिल जाएंगे, बहुत सते option मिल जाएंगे, थोड़े महिंगी options मिल जाएंगे, बहुत महिंगी options मिल जाएंगे, तीन-तीन लाग्, चार-चार लाग्वाले option मिल जाएंगे, right, starting from 500 रुपे से लेके, 3-4 रुपे तक Spaß और तुम्हें सारी range मिल जाएगी, जो तुम्हें बोलेंगे कि तुम्हें सिखाते गए अब हम कैसे एवैलुएट करें कि हम ये कैसे कर सकते हैं few things that you should look at first of all तुम्हें पढ़ाएगा कॉन who are your teachers you should feel inspired by them teacher काम सिरफ पढ़ाना नहीं है teacher काम है inspiration भी so you should feel inspired by them यार ये ऐसे लोग है जिनसे मैं actually पढ़ना चाहता हूं these are the people जिन्होंने खुद किया हुए कुछ जिन्दगी में जिनसे मैं कुछ करना चाहता हूं these are the people who inspire that is extremely important they should be good teachers सिरफ content आने से कुछ नहीं होता पढ़ाना नहीं आना चाहिए so that is one very important part second is it has to be structured content एसा नहीं होना चाहिए यार पांच वीडियो है अब ये पचास प्रॉब्लम है जाके कर ले it has to be structured content you should know ये वीडियो देखने है फिर मुझे ये problems करने है फिर मुझे कुछ problems करने है फिर मुझे कुछ प्रॉब्लम करने है very very practical has to be extremely practical right so ये दो चीजे पहले हमें पका basic है जो होनी ही चाहिए teacher बढ़िया होना चाहिए और content बहुत ही structure होना चाहिए अब देखो अब पर दे क्या होदा है बहुत सारे लोग online पढ़ना शुरू करते हैं और नहीं कर पाते पुरा उसके दो main reason होते हैं तो हम जब किसी भी platform को evaluate करेंगे हम ये दो चीजे पक्या से लेखेंगे पहली चीज बहुत सारे लोग की motivation चली जाती है बीच में यार मेरे को आज लग रहा है मैं करना चाहता हूँ बट फिर हो नहीं पाता है ना क्योंकि मेरे को 15 दिन के बाद मेरी motivation थोड़ी कम हो गई दूसरी चीज मेरे को एक doubt आ रहा है अब वो कोई solve नहीं कर रहा है मेरे पास कोई नहीं है जिससे मैं पूछ पाऊँ और वो solve हो जाए तुरा now this is again a big reason people drop out of courses complete नहीं करते है so हम अगर कोई भी online course करेंगे तो we have to make sure कि हमें जब doubts हो हमारी कोई help करेगा हमारे doubts solve नहीं चाहिए अच्छे ज़ी solve नहीं चाहिए that is extremely important ठीक है one more thing बहुत rare जिगर पे तुम्हें ये मिलेगा but if there is a place which will keep you motivated which will take care of you in the sense that तुम नहीं एंथ हो आ रहा तुम्हें कोई motivate कर दे तुम्हें कोई समझा दे generally गाए like अगर तुम for example किसी classroom में जाते हो तो teacher तुम्हें motivate भी करता है तुम्हें पढ़ाता नहीं है तुम्हें बोलता ही ऐसे कर ऐसे कर ये जरूरी है इसलिए जरूरी है like this is the motivation that is extremely important so अगर हमें कहीं पे ये चार चीजे मिल जाए teacher बढ़िया हो content structured हो जादा लंबी videos ना हो boring ना हो interesting हो हमें doubt solve हो जाए और हमें motivation जानने मिल जाए तो I am telling you that is what we should go for थोड़ा सा पैसा spend करने से मैं बता रहा हूँ finally जो तुम्हारा ROI होने वाला है from this जो तुम्हे actually the kind of jobs you can get by learning data अग्चल अगरतम really well कोई comparison नहीं है थोड़ा बहुत पैसा अगर तुम्हें भी पे करना पड़ेगा genuinely बता रहा हूँ and I am Coding Ninja's founder but मैं उसको बिल्कुल साइड में रखके बता रहा हूँ अभी तक जो मैं ने तुम्हें सब बताया है कोई फारग नी बढ़ता उससे थोड़ा बहुत अगर हमें पैसा करच करना पड़ता है तो you should do it because 6 महीने 8 महीने waste नहीं होंगे structured content मिलेगा धंके लोग मिलेंगे कहीं से भी करो कहीं से भी करो I am not saying coding in just say कहीं से भी करो but please यह चीजों को दिमाग में रखते हुए अच्छे से करो extremely important देखो अगर तुम्हें गिटार सीखना होता and तुम्हें नहीं पता कि तुम्हें eventually सीखना है के नहीं सीखना तो मैं बोरूँ हां commitment मत करो दो चार YouTube देखो देखो तुम्हें मजा आ रहा है के नहीं आ रहा तुम कुछ करना चाहते नहीं करो गिटार किसी से उधार ले लो फिर कर लो फिर लगे की हां बढ़िया है यह तो मैं करना चाहता हूँ अब उसके लिए थोड़ा पैसा करच करो गिटार भी खरीदो कहीं से क्लासिस भी लो राइट लो राइट दो अब यह तो इससे तो करियर बनेगा ना पता है ना की डेटाग से लिए तो इस गोई तो जोब चाहिए तो प्लीस यहां पर हमें थोड़ा डंग से structured दरीके से रहा है this is not a hobby this is something that is going to get you what you want to achieve in your life so प्लीस अच्छे से महनत कर गे करें now just in this last section I will talk about coding I hope you can evaluate teachers कैसे है structured content है नहीं है all of you can evaluate you can read reviews you will find doubts में क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा all of that we have people like we have we have managers who are literally there to look at people all of that will be done all of that is done here and one thing that i again want to tell you that i told you in the beginning as well do look out for opportunities like there is a chance you'll get 100% scholarship effectively you will get all of these things without paying much and 100% will get less but you still will be able to get that what you want to achieve right so do check that out and 10-15% of our users our students actually learn for free anyways because this is our teaching assistant. The best thing you learn is teaching assistant and others can learn better because others can solve the code in and eventually stipend that is actually more than what they pay as a fee so effectively you make money you will eventually end up making money rather than spending okay so you just need to be resourceful you need to know and even if you want to ignore what i said in the last one minute absolutely do feel free to do that but please evaluate correctly how you want to achieve what is very very important how you want to learn please dhyan se achse se okay thank you how do i make sure that all the effort that i put into learning data algorithms let's say i did this in second year now how do i make sure that i am revising it the right way before my placements right whether that is an internship or placement interviews how do i revise it at the right moment so i'll talk about all of that what you should do in between this journey during the placement period what how you should revise what are the right steps to do how many problems you should solve uh what are the right way to basically practice and revise right i'll talk about all of that please stick till the end of the video and you will get all these answers just one more request please like the video subscribe to the channel and do share it with friends who you feel this will be valuable for okay so in this video i want to talk about a problem that a lot of students face so you have done enough in data action algorithm and now you didn't do it for a while now you want to revise it right so you want to get back into that zone of solving problems so first of all any preparation of data script algorithms requires you to understand the concepts but more importantly put them into practice you should have solved enough problems and if you've done that when you were learning data script algorithm you will be absolutely fine now you just need to practice for some time and you will very quickly get back into that zone in that groove of solving problems you will be absolutely fine in case when you actually learned you did not solve enough problems you did not practice sadly i have to tell you that you are not prepared for detectures that much at all that is the problem that people face when let's say they have done a detecture course in college because and they have not practiced otherwise right like because sometimes in a lot of colleges they will you not practice a lot you will learn the concepts but you will not practice enough and that is not that much useful you need to write code to actually get into this problem solving get the understanding of problem solving and do well in the interviews anyways assuming that you have done that practice now it's not going to be empty in an ideal scenario what i would suggest to somebody who is learning detakshalvarathams right now is to not lose touch with detakshalvaratham for a long period in an ideal scenario just stay in touch with detakshalvaratham spend five to six hours a week maybe you spend one hour a day or maybe you spend every saturday doing it make it a ritual right like this is exactly what i'm going to do and just stick to that because if you stick to it you will not just only stay in touch with it you will keep improving your skills you will keep solving better and better problems and your overall skill level will go to a very different level right so i would highly recommend you to stay in touch even if you did not let's say but you solved enough problems i'm telling you you will be absolutely fine if you would ask me how to design your revision now my first suggestion to you would be that if you follow let's say a structured path of solving or learning detakshalvaratham my recommendation to you would be just go back and redo all the problems what you have done already right when you're getting this revision done right like your first worry is you are losing that confidence that do you even like are you able to solve problems or not and it's very important for you to get that confidence back right and just because you did some problems earlier does not mean that you will not have to solve those problems now you will have to solve all of them again because it's impossible to remember or like just learn the code right you will have to think about the logic you have to think about the code again so at least these problems are familiar and you will be able to quickly do them relatively and your revision will be done you will feel that confidence that you're back into the business you are basically able to solve again so my recommendation would be like for the first phase of revision just quickly go through whatever you've done earlier just quickly go through those problems again solve all the problems again write the code again and you will just feel very very confident that you are you are there you are able to solve problems and you are absolutely there now once you're done with this i highly discourage you to solve thousand problems now please do not try to solve each and every problem out there so that you never get a surprise in the interview it's not going to happen you will get a question that you have not done before and one question is good enough for you to not clear interviews so what you should ideally do is you should not try to solve thousand problems you should try to do like 200 300 400 really good problems right high quality problems not focus on quantity do quality right so now when you are revising don't try to do a lot of problems instead i'm assuming you are about to sit for placements sit for interviews right try to make sure that you are used to that environment what does that mean that basically mean try solving problems on paper pen explain whatever you are thinking when you are writing it down right even if you are alone in the room just explain it to yourself and you when you speak it out you will realize if you could do something better right so you should do that similarly like in the actual interview you might have to solve it on paper pen so practice that that's extremely important give mock interviews if you have that available to you right like one way or the other give mock interviews if you don't have some professional person who can take your mock interviews give it to somebody in your friend circle who is also prepping take their mock interviews give them a mock interview because then more and more you do these things you don't get like you're not doing it for the first time in the actual interview so you will not screw up there you will screw up in the these mock interviews rather than screwing up in the actual interview similarly give time tests give mock tests because a lot of companies will take their first round to be a mock test round to be a test so get that habit done as well right you are able to solve within some stipulated time like some fixed time and you are able to submit it so please do that as well so overall what i'm trying to tell you is if you're learning right now please stay in touch don't lose touch learning just concepts is absolutely useless you need to write code you need to solve a lot of problems for each topic i would recommend 25 30 problems high quality problems will be good enough for each topic pick 25 30 good problems hopefully you are whatever you're doing here like you have some structured path that you're following and those 25 30 problems as you solve you will get that confidence and move to the next topic it's very important to maintain the right balance solving five is too less but solving 100 is just too many you're wasting time on each topic you should just do 25 30 high quality problems move to the next one same move to the next one if you've done this revision is not going to be a problem and the best way to revise i am saying if you followed this path while learning just redo that as you solve all those problems again you will get that confidence back solve few more problems in the form of mock tests in the form of mock interviews in the form of some additional problems like 10 15 problems from each topic so that you are not doing thousands of problems because that's just going to take like for solving errors itself you will take three weeks doesn't make any sense right like you want to revise so you want to quickly get done with topics that you are not that strong with quickly done with topics that you are very strong with but spend a little more time on that you might need a little more help on and if you want to do that you need to quickly revise and sort of figure out these are my topics which i'm really good at these are topics which i need to a little bit i need to do the work on and once you've done the revision you figure out these topics then you specifically work on those topics okay and extremely important don't just keep solving problems also worry about are you creating that environment for you that you will have to face in the interviews that is a mock interview a paper pen right like so all these things are extremely important mock tests please get used to that otherwise you will end up screwing up your first few interviews that might be really amazing opportunities that you wanted to pursue and you will end up wasting that okay thank you so much i'm sure if you follow all of this you'll be absolutely fine thank you hey guys this is ankush and when we do data searches so i think that's an optimal no choice of questions easy to start in hard to start in hard to start in hard different type of aspects of the topic cover to start in hard but it's all that's all so much we focus on quantity क्वालिटी पे फोकस करें अगर तुम इतनी प्रॉलम्स कर लेते हो अच्छे से कोड करते हो राइट और अच्छे से समझ के करते हो तो यू विल इक्विप तो आंसर कोई भी प्रॉलम आएगी तो तुम उसको सॉल्व कर पाऊगे हमें रटना नहीं है रॉलम्स को हम नहीं हो सॉल्व कर पाएंगे हैं ओके थैंक्यू मस्ट डू डेटा स्ट्ट्ट्रेस और लगॉर्थम के कोश्यंज फॉर बिग प्रॉट बेस कम्शन लेका में इसे सारे होट कोश्यंज बताने वालों जो इन कंपनी पे जनरली पूछ लिए जाते हैं या इन कोश्यंज में जो लग रही होती ही ना उसी टाइप के टेच्निक तुमारे एंटेव या इन्टॉट आफर करने ही करने लिए उसके बिलाब इंटेवीं में जैंगे नी तो हर टॉपिक वार्फण आछियंगे जो कोश्यंज हो बताने वालों है ना and definitely subscribe our channel हम लोग ऐसी helping videos डालते रहते हैं and obviously you get the path of learning तो start करते हैं and let me share the screen with you and उससे हमें clarity हो जाएगी ठीक है so yeah ठीक है तो मैंने एके path बना रहा है must do DS and algo questions for product-based companies Amazon, Google, Microsoft etc पहली बात तो यह सारे topics है arrays हो गया, multi-dimensional arrays हो गया, strings हो गया, record and backtracking हो गया, link list हो गया, stacks and queues हो गया, binary trees, BST, priority queues and heaps, graphs, dynamic programming और कुछ अदर important questions होते हैं इसके लावा जो हमें cover करने हैं यह सारे topics हैं अब हर topic के question हम questions देखेंगे कि कौन से करने ही करने हैं जैसे arrays में यह सारे के सारे questions है pair sum, overlapping intervals, short 012 यह इतने important questions है जैसे pair sum में two pointer से प्रोच यूज़ हो जाता है और hash में ब्यूज़ हो जाता है और तुम्हें यह practice करना है तो इस link पे जा सकते हो बट इससे हम technique सीख जाते हैं अच्छा कैसे काम करते हैं, similarly overlapping intervals इतना important concept है, ऐसे questions बहुत सारे होते है, merge intervals होता है question, तो कुछ sorting करके हम काम कर रहे होते हैं and अगर तुम्हे practice करना है तो इस link पे जाके तुम practice भी कर सकते हो, तो हम यह वाला question तो करेंगे, करेंगे, similarly sort 012 वो तुम्हें Dutch national flag algorithm सिखा देता है and you can practice that on this link, similarly search in rotated and sorted array, binary search की इतनी बढ़िया application है, कि एक array दिया उसको sorted था बड़ थोड़ा सा rotate कर दिया, उसमें search करना है, करेंगे भी करेंगे यह वाला question, it's a hard interview question, बड़ करना ही करना पड़ेगा, तो कि बहुत common है interviews में, similarly smallest sub array with k distinct elements, इसमें sliding window की technique हो जाती है, तो तुम question solve करते हो and sliding window समझ में आ और थोड़े बहुत और questions होते हैं पाच्छे, जो काफी hot हैं बड़ इस level के hot questions नहीं है, तो you can practice that on this link, तो यहां जाके practice कर लेंगे, and arrays के must do questions तुमारे पक्का हो जाएंगे, similarly 2D arrays, multi-dimensional arrays, इसके 2-3 तो इतने important questions हैं, जो generally interviews में आई जाते हैं, जैसे search in a row-wise and column-wise sorted metrics, बहुत ही important concept जिसमें binary search लग रहा होता है, in place rotate metrics by 90 degree, करना ही करना है, ऐसे question में transpose use होता है, because यह question नहीं याद नहीं रहते हैं, महां जाके हमेशा सोचना पड़ता है, तो तो तुम रट भी लोग है, तब भी जाके वहां fresh तरीके से सोचता होगा, इसलिए इतने important questions है, similarly matrix में में मीडियर न in terms of 2D arrays, अब 2D arrays की बात हो गई, तो अब strings की बात करेंगे, जैसे होता है longest substring without repeating characters, इतनी बढ़ी application है sliding window की, कि यह question भी आ जाता है, तो sliding window तुमें string में भी लगाना आ जाता है, similarly anagram difference, anagram इतना important concept है strings के questions में, तुम अगर search करोगे, तु बहुत सारे questions में anagram वाली चीज मेरी, त इसमें hash map का use करना आ जाता है, तो यह वाला question भी करेंगे ही करेंगे, फिर shortest substring with all characters, इसमें two pointers की technique हो जाते हैं in terms of strings, तो हमें यह भी अच्छे से लगाना आ जाता है, और minimum operations to make strings equal, इसमें hash map के थू कुछ न कुछ कर रहे होते हैं, तो हमें strings के थू hash map लगाना आ जाता है, इसक concepts के around काफी सारे पूछे जाते हैं, फिर similarly recursion and backtracking में तो बहुत सारे हैं, अगर तुम देखोगे हैं, मैं links hide कर रहा हूँ, print permutations of string इतना important question है, return subset sum to k, करना ही करना है, because असली recursion तो यही सिखाता है, Sudoku को check करना, इतना common interview question है, एक 2D array में सारे O को X से replace करना, पताब एक surrounding के through replace करना होता है, पर थोड़ा दिमाग लगा के काम करना होता है, similarly reach destination, कि एक point पर कड़े हो, दूसरे point पर जाने में कितने number of ways होंगे, यह सारे काफी favorite questions हैं, काफी कुछ सीख जाते हो, जब वो कर लोगे तो यहां जाके तुम और थोड़े बहुत और questions है, 4-5 वो यहां जाके और practice कर सकते हो, and तुमारे must-do questions होई जाएंगे, तो जरूरीन को practice कर लेना, similarly link list में merge to sorted link list, करा ही करा होना चीए, अगर यह नहीं करा तो फिर भाई नहीं जाओंगे interview में, करना ही करना है, detect and remove loop में तो म 50% interviews में आता ही आता है, इतना common question है, याद रहता है या हर बार ही फ्रेस तरी के सा सोच नहीं होता है, reverse list in great groups, के reverse list होता है, बहुत ही important question है, intersection of two link list, sum between zero, कि link list में zeros है, उनके बीच में जो जो से sum बन रहे हैं, उनका sum बता दो, ऐसे बहुत सारे important questions होते है, तो यार नहीं रहता, and हमें हमेशा सोच समझ के करना ही पड़ता है, तो अगर तुम देखो के इन सम्में क्या है, तुमने अगर पहले से भी कर रहा हो ना, तब बें interview में जाके practice करनी ही करनी पड़ेगी, तो इन चीजों का ध्यान रखना है, तो link list का हो गया, फिर stacks and queues में हो गया, implement stack using link list, हम stack के applications करते रहते हैं, इंप्लिमेंटेशन में ध्यान नहीं देते, वो काफी important question होता है, next greater element, काफी important application है, implement queue using stack, ऐसे questions बहुत सारे होते हैं, because again वही है, कि interview में हमेशा fresh तरीके सोचना होगा, तुमने पहले भी कर रखा होगा, तब भी तुमें दुमें दुबारा सोचना पड़े है, और कुछ अगर इसके अलावा other questions है, वो यहां जाके तुम practice अराम से कर सकते हो, फिर binary trees की बात आ जाती है, तो binary tree को present array से बनाना, यह वहने पहली भी discuss कर रहे हैं, काफी important question है, maximum sum path from root to leaf, कि root से लेकर leaf में किस में maximum sum बन रहे हैं, हमेशा concept लाओगे logical question है, हर टाइम interview में पर भी हो सकता है, ऐसे questions पूछे जाते है, maximum width थे ना binary tree, कि ऐसे वाली width है, इतनी horizontal distance में किसकी maximum width है, ताइम to burn tree, मैंने तो पता नहीं कि इतने सारे interview experiences में देख लिया है, time to burn tree, इतना common question है कि पूरे tree को burn करने में कितना time लगे हैं, और इसके लावा कुछ और common questions है, वो यहां practice link पे जाके तो practice कर सकते हो, similarly BST, BST में delete करना हमेशा एक fresh thinking से सोचना होता है, तो हमेशा इतना important question बन जाता है interview perspective से, एक sorted link list को balanced BST में convert करना, काफी important question है, BST में smallest element निकालना, इसमें काफी सारा तुमारे class use हो जाती है, जावा में अगर करते हो, तो important question हो जाता है, binary tree को BST में convert क करना, pair some in array करा था, pair some BST में करना, अगर तुमने करा है, यह stacks के through होता है, हमेशा fresh सरीके से सोचना होता है, तुमने पहले कितनी बारी भी कर लिया हो, 100 बारी भी कर लिया, तो 101 बारी जब जाओगे, तब भी तुमें fresh सरीके से सोचना होगा, इसलिए important questions बन जाते हैं, इन priority की जो करता है, उसको running medium वाला question तो solve करने होता है, क्योंकि उसमें max heap भी जाता है, min heap भी जाता है, तो इतना favorite question वालाता है, एक min heap को maximum max heap में convert करना, kth largest element in unsorted array निकालना, k वाले word तो generally priority की जाते हैं, तो वो तो करने ही करने पड़ेंगे, k most frequent words निकालना, एक text दिया गया, उसम काफी common problem है, इस link पर जाना, तो मैं समझ में आ जाएगा कि इसमें heaps कैसे use हो रहा है, इसके अलावा थोड़े बहुत और questions है, वो इस link पर जाके तुम practice कर सकते हो, graph की बात करें, is graph a tree, बहुती common question है, m coloring problem, सुना ही सुना ही होगा, snake and ladder DFS के through करते हैं, या BFS के through करते हैं, तो साथ के बहुत सारे questions आते हैं, एक alien dictionary question है, वो जाके ज़रूर practice करनी थी हमें, तो ये common graphs के questions है, और इसके लावा थोड़े बहुत और questions है, वो इस link पर जाके तुम practice कर सकते हो, similarity dynamic climbing में में तो edit distance हो गया, rod cutting problem हो गया, इतने common questions सुनने ही सुने होंगे, बटे करने ही करने है, क्य के लावा ये other questions है, कुछ पाक्षे questions, उनको जाके और practice कर लेना, तो ये dynamic programming भी हो जाएगा, उसके बाद ये 3 important questions है, implementation के उपर ही है, बट काफी common interview के questions है, hash map को implement करना, है न, hash map हम use करते है, बट hash map को actually implement कैसे करते है, ये काफी common interview question है, similarly implementer try, try है, data structure है, हमेशा fresh तरीके से सोचना होता है, तो ये भी काफी common interview question हो जाता है, एक ये DQ है, बहुत famous data structure हो गया, आज की date में, Google वाले तो DQ पे बहुत सरे questions पूस्ते है, तो जरूर इसको कर लेना, implement DQ, and ये team questions कर लो, और इसके लावा थोड़े बहुत और questions है, वो इस link पे जाके practice कर लेना, and you will be done with the must do data structures and questions, मैंने एक पूरा path बता दिया है, ये सारे questions तो करी-करी लेना, कहां से करना है वो भी दे दिया है, बस कर लेना, and ready हो जाना for these interviews, okay, so all the best for your preparation, and thank you. हाई, मैसल पारिक है, तो एर आज की session में बात करेंगे, what all mathematical concepts we should know, before learning data structures and algorithms, first point, we should know how to solve equations, तो जैसे maths में करते थे, कि X और Y का answer निकालना है, ऐसी similarly, जब हम time and space complexity पढ़ रहे होते हैं, तो equations solve करना ही पढ़ती है, तब ही समझ में आता है कि इस algorithm में कितना time लगे है, second point, logarithms, so, बहुत सारी algorithms होती है, जैसे merge sort, quick sort, उसमें n log and time लग रहे है, तो log and factor कैसे है, वो समझ ही नहीं आएगा, जर में logarithms के बारे में अक्से से नहीं पता, third point, basic statistics, जैसे average, median, यह सब पता होना चाहिए, because हम complexity में पढ़ रहे होते हैं, कि average case में इता time लगेगा, तो अगर में thought process स help करेगा, and कुछ questions होते हैं, like running median in a stream of integers, उसमें median का concept is होता है, तो यह सब भी अगर अच्छी से कर लेंगे, तो हमारा हो जाएगा, and last point, अगर probability and PNC basic भी आती है, तो that will be a great plus, यह सब अच्छी से कर लो, और 4 दोगे data structures and algorithms, good luck, data structures and algorithms इतने important क्यों है, क्यों अगर हम data structure and algorithms में अगर अच्छा नहीं कर पाए, तो कोई ना कोई चीज लाग करेंगे as a programmer, okay, and मुझसे बहुत लोग कहते भी है कि, यह data structure and algorithms पढ़तो लिए, बढ़ अब company में आया है, तो इतना use नहीं उडा, तो इतना use नहीं होता है but indirectly बहुत जादा use होता है, तो हमें data structures and algorithms तो अच्छे से करने ही पढ़ेंगे, तो मैं इसे 5 reasons बताऊंगा कि why you should become great in data structures and algorithms, first important point is, कि यार cracking interviews, इंटर्यूस तो निकलेंगे ही नहीं अगर data structures and algorithms में अच्छे नहीं है, जो big product based companies like Google, Amazon, Microsoft, वो तो जो data structure and algorithms में अच्छा होता है, उसक तो directly ले ले लेते हैं, उन्हें बाकी चीज़ों से इतना फरनी पड़ता, उन्हें बस चाहिए यार problem solving skills अच्छी हो, logical skills अच्छी हो, that means DS and Algo में अगर बंदा अच्छा है, so we will hire him और रहें, even startups, तो startups भी दिखो, उन्हें कुछ extra skills चाहिए, web development चाहिए, ml चाहिए, android चाहिए, तो वो ही कर पाएगा, जो DS and Algo में अच्छा होगा, you know, similarly Android development में भी, कि यार, ठीक है Android developer अच्छा है, बड़ क्या DS and Algo एक decent level तक आता है, शायद उतना hard level नहीं, बड़ decent level तो चाहिए, तो DS and Algo में अच्छा करना ही पड़ेगा, पर cracking the interviews, I think this is no brainer, हमें DS and Algo interviews निकालने के लि अच्छा होता है, जो DS and Algo में अच्छा होता है, वो company में भी अच्छा काम कर पाता है, तो इसके लिए जो second point है, वो है, writing the optimized code, यह चीज नहीं कोई सिखा नहीं सकता, यह चीज तो खुद सीख कर आओगे, जब तुम DS and Algo के बहुत सारे questions practice करके आओगे तो तुमारे अंदर खुद एक behavior आजाएगा, कि यार मैं गंदा code नहीं लिखते हूँ, मैं अगर मैं लिखने से पहले 100 वर ही सोचुँगा कि अच्छा इसका इससे भी solution हो सकता है, इसका N-square भी हो सकता है, इसका order of N भी हो सकता है, तो मैं best solution लिखने की कोशिश करूँगा, I will have an habit, मेरे अंदर तो लिख लेता है, तो सही है, अभी अपने असाब से इसको क्या देंगे, इसको problem देंगे, और इसका ये जाके optimized code ही लिख रहा होगा, इसके अंदर से इतना habit बन चुकी है कि unoptimized code लिखी नहीं पाए, तो तुमारे अगर problem solving and logical skills अच्छी होंगे, तो तुम automatically optimized code लिखोगे, and company को भी उससे बहुत पाइदा होता है, ठीक है, अब थो third important thing है, वो है designing algorithms, ठीक है, जब तुम किसी चीज में काम करते हो, किसी project में काम करते हो as a programmer, honestly बजा रहा हूँ, 20-30% party होता है code का, 70-80% तो तुमारा algorithm के around देबाग चाता है, कि इसको कैसे solve करोगा, जैसे तुम problem solve करने के real life problem में जाओगे, तो वहाँ पर बहुत सारे discussion होंगे, इसको कैसे solve कर सकते हैं, उसमे algorithm लगाओगे, और discuss करोगे अपने team members से, तो वहाँ पर क्या है, तुमारा mostly दिमाग algorithm designs में जाएगा, इसको ऐसे सोच सकते है, इसको ऐसे way में, एक systematic way में problem को solve करोगे, फिर जाके उसका करोगे, बट पहले जो solving वाला part है, वह अच्छा होना चाहिए, and that's why जो big product based companies है, या start-ups है, वह interviews में इन चीज़ों पर जच कर लेती है, तो उनका एक headache चले जाता है, कि मैं इस बंदे को जाके problem दे दूगा, अपने आप उसका solution निकालेगा, अपने अप अच्छे से algorithm निका है, now the next point is learning advanced skills, एक हम बहुत सारी advanced skills सीखते है, like web development हो गई, android development हो गई, machine learning हो गई, but उसमें क्या अगर तुमारा base अच्छा होगा, बेस मतलब data structure channel कौरतम सच्छा होगे, तभी उन skills में भी बहुत अच्छा कर पाऊगे, जब तुम website की बात कर रहा हो, तुम facebook.com लिखते हो, व इतना time ही है ना किसी के पास जिंदगी में, तो इतना wait नहीं कर पाते हैं, तुम फिर वो use ही नहीं करोगे website, similarly अगर app है, अगर app में तुमारी feed है वो late upload हो रही है, तुम उस app को जाके uninstall मार दोगे, तो उसकी पीछे जो programmer है, उसने optimize code लिखा होगा, और तभी लिख पाएग के तुमारे app में code लिखा है, and that's why वो app टेस्ट चल रही है, या website टेस्ट चल रही है, similarly ml के अंदर अगर तुम data कोई fetch कर रहे हो और वो जल्दी से जल्दी आ रहा है, तो data structure and algorithms का अच्छे use कर रहा है, कि कौन सा data structure use करें, कि data fetch जल्दी होता है, तो इन सब चीजों के पीछे, use data structure and algorithms ही हो रहा होता है, and last but not the least, जब एक कंपनी में काम करने है, तो दूसरी कंपनी में जाने पर नहीं हो, एक तो तो तुमने इस कंपनी में जो काम करा है, वो तो हो गई, बट उतना ही important वहाँ पर फिर से data structure and algorithms पूछे जाएंगे, तो अगर तुमारा base अच्छा नहीं हो अगर 15-20 दिन प्रैक्टिस करोगे तो तो तुम एफेक्टिवली दूसरी कंपनी में शिफ्ट कर पाऊगे, उसके इंटर्व्यू निकाल पाऊगे, वहाँ पर भी data structures and algorithms पूछा जाएगा, क्योंकि उन्हें बेस तो चेक करना ही है, तो इसलिए जब तुम पहले पहली बार data structures and algorithms कर रहे हो, तो बहुत अच्छे से कर लो, because this is the skill you are learning for life, यह कभी भी तुम्हें कंपनी शिफ्ट करनी है, या खुद का start-up करना है, कहीं पर भी हर जगे ये indirectly use आएगा, और मैंने most important चीजे बता दी है, इनके अलावा और भी चीजे होती है, तो उस चीजों के बारे में तुम्हें जो लगता है, वो कमेंट में बता सकते हो, but मुझे जो लगता था, वो मैंने बता दिया, I hope it helps, and that's why I will recommend you highly कि अच्छे से data structure algorithms करो, तीम से चार महिने में बहुत अच्छे से हो जाता है, लगे रहो, and you will become great in data structures and algorithms, okay, thank you. Most underrated data structures and algorithms, तो मैं ऐसे data structure algorithms के बारे मात करने वाला हूँ, जो बहुत जादा popular नहीं है, but interviews में आच्छे से पढ़ावनी होते हैं, और फिर वो interview में questions से निकल रहे होते हैं, तो नहीं करेंगे, इन चीजों को भी miss नी करेंगे, इन चीजों की भी अच्छे से practice करेंगे, तो ऐस तो नो all of these things, और अगर पसंदाए वीडियो तो लाइक एंड शेर कर दिना अपने friends के साथ, एंड डेफिनिटली सब्स्क्राइब अबर चानल लेस, तो चलो start करते हैं, सबसे बहले मैं underrated data structures के बारे मात करता हूं, पहले data structures की बात करते हैं, so data structure मेरे मेरे आपसे first data structure है tries, बह interesting data structure है, और common question आता है कि dictionary implement करनी है, उसमें try use करते हैं, तो है common बढ़ हम उसको अच्छे से practice नहीं करते हैं, तो हमसे वो interview question ही निकल रहा होता, ऐसी कुछ-कुछ prefix निकालने में हमारे try के use होते हैं, तो कुछ 2-3 नहीं applications हैं, एक try के implementation हैं, जो हमें करनी है अच्छे से, तो इस I will be talking about, उसमें try के बारे भी हैं, तो try की implementation और applications अच्छे से हम कर लेंगे, तो second point is hash map, तो hash map की practice हम बहुत अच्छे से करते हैं, बहुत सारे questions में use करते हैं, बट hash map की implementation best कर देते हैं, तो वो linkless से implement होता है, और बहुत ही common interview question है, direct hash map की implementation कूछ लाती है, तो उसमें वो linkless कैसे use ह होता है, उसमें hashing कैसे कर रहे होते हैं, collision handling कैसे हो रहा होता है, यह सब concepts हमें अच्छे से आने चाहिए, यही तुम्हारे way setup करेगा कि तुम्हें पता है कि hash map के पीछे कैसे होता है, insert, delete, यह सब order one में कैसे चल रहा है, उसकी complexity के बारे में अच्छे से idea होना चाहिए, तो hash map क यह अप्लिकेशन तो obviously हम बहुत जगे करते हैं, but implementation को हम miss नहीं करें, तो third point is tree map, तो tree map होता है, यह basically c++ में ordered map होता है, तो hash map में insert, delete, order one में हो रहा होता है, but order maintain नहीं करता हूँ, right, unordered map यह hash map जो Java में होता है, वो order maintain नहीं करता, but tree map और ordered map क्या होता है, order में maintain करता है, कि हमें इस order में चाहिए, तो जब भी वो questions में बहुत जगे आ जाता है, order की काम आ रहा है, कि sorting order में चाहिए, तो उसमें tree map वगेरा काम का होता है, because insert, delete, search वगेरा, login में हो रहा होता है, but क्योंकि order maintain करता है, तो वो बहुत सारे questions में काम आ जाता है, तो हम hash map की बहुत सारे applications कर लेते तो इसको miss नहीं करेंगे, हम खुच से tree map भी implement करेंगे, हम खुच से tree map की भी बहुत सारी applications करेंगे, जिसमें sorted order में चीज़े चाहिए होते हैं, वन्ना हम यह miss कर देते हैं, और फिर बात में interview में questions निकलते हैं, तो tree map वाले data structure को भी बहुत अच्छे से हम करेंगे, Now the next point is priority queues, मुझे लगता है priority queues हम थोड़ा lightly ले लेते हैं, because hard data structure होता है, और यह बहुत popular हो गया है, बहुत सारे questions, बहुत सारे companies के लिए, Amazon, Google, Microsoft, priority queue के questions बहुत ज़्यादा कूश्य लेते हैं, क्या होते है, remove minimum हमारा login में कर देता है, तो पहली बात तो again implementation इसकी बहुत अच् सब्सक्राइब करने का concept होता है, जो order end में कर देता है, हम वो चीज पढ़ते नहीं है, हम उसके पीछे proof पढ़ते नहीं है, बट यह चीजे interview के बहुत सारे concept होता है, यह बहुत सारे concept होता है, तो बॉटम तू अब हम build करते हैं, तो वो build heap order end में कैसे हो रहा है, ऐसे important concepts होते and similarly applications भी हम थोड़ा मुझे लगता है कम करते हैं, हम केवल के largest वाली application कर लेते हैं, simple सी, बट जो अच्छी खासी applications होती है, priority queue को, priority queue की वो हम miss कर देते हैं, तो नहीं करेंगे, priority queue की बहुत सारी applications करेंगे, because जब तुम interviews में जाते हो, convert recording करते हो, वहाँ priority queue बहुती काम का data structure होता because minimum, maximum, पटबट से login में देते हैं, तो priority queue की implementation और applications बहुत अच्छे से करेंगे, ठीक है, now the next data structure is DQ, यह मैं बता रहा हूं, Google का तो favorite data structure होगी है, अगर Google के interview में जा रहे हो, चार interview अगर होते हैं, तो पक्का किसी एक interview में DQ का कुशन आए गईगा, क्या होते हैं, उसमें insert और delete na, दोनों end से हो पाता है, जैसे stacks and queues पढ़ते हैं, उसमें एक end पे होता है, right, push and popper तो stack में उपर से निकलेगा, queue में एकदम front से निकलेगा, but इसमें दोनों side पे अला हो जाता है, तो यह बहुत ही काम का data structure हो जाता है, use करने के लिए, और बहुत सारी applications होती है, but इसमें भी से applications कर लेना, तुमारे interview को निकालने में बहुत काम है, now the next data structure is disjoint set, तो अगर तुमने graph के algorithms पढ़ी हैं, उसमें क्रुसकल algorithm के time, हमें एक union path compression करना होता है, उसके बहुत सारे ways होते है, उसका जो best way होता है, उसमें वो disjoint set का use करके होता है, now it is not only limited to that algorithm, वो जो data set है, जो disjoint union data set क के पीछे काम हो रहा होता है, वो तुमारे को trees के questions में भी बहुत जगे तुमें दिखिगा, कि वो login में काम करके हमारे बहुत चीज़े असान कर लेता है, वरना हम disjoint set नहीं use करते हैं, तो वो order in में होगा, अगर हम disjoint set यूज कर लेता है, तो हमारा login में हो जाता है, तो उसक अच्छे से सीखिए ना, because वो बहुत जगे काम है, तो उसको miss नहीं करेंगे, हम ये disjoint set के data structure की भी पीछे क्या हो रहता है, पूर अच्छे से समझेंगे, कि कैसे वो path compression चलाता है, कैसे हमारे चीज़े असान कर देता है, तो ये मेरे सब से six most underrated data structures है, बहुत जादा popular नहीं ह बट interview के perspective से बहुत जादा important है, कौन-कौन से है, tries हो गया, implementation application, hash map, implementation, applications तो करते ही है, tree map, implementation और applications, नेक्स इस priority queue, implementation और बहुत सारी applications, dq, implementation और applications, disjoint set की भी implementation और applications हमें अच्छे से करने है, ये तो हो गए data structures, इन लोग इन चीज़ों को अच्छे से कर ले ना, बहुत जादा काम अब बात करते हैं, हम algorithms की, कौन से एसे थोड़े underrated algorithms है, जिसको हम बहुत जादा practice नहीं करते हैं, मैं सबसे पहले नाम लोगा, binary search, ऐसे नहीं कह रहा हूं है, कि binary search तुम सीखते नहीं हो, binary search तो सब कोई सीखता है as a programmer, कि वो login में कैसे चलता है, बट उसकी नाम applications कम करते है, ह binary search लगके बहुत चीज़े असान काम हो जाती है, और interviews में ऐसे questions आते हैं, तो वो binary search नहीं पूछेगा, वो ऐसा question देगा घुमा पर आके, कि हो वो binary search नहीं होगा, बट तुम्हें सोचना पड़ेगा, तो हमें binary search की, हमें पता हुआ कैसी जलता है, बट उसकी बहुत सारी applications कर है और होता है, बहुत जाधा काम आता है, तो binary search की applications बहुत जाधा करेंगे, now the next point is sliding window algorithm, तो मुझे लगता है ऐसा है, पर नहीं लोग में इसको पड़ते नहीं है, ध्यान से, तो sliding window में बस basic समझ देते हैं, window maintain करनी है और ऐसे से काम हो जाए, बट जैसे मैं उपर data structure नहीं बो के साथ काम आता है, कभी वो stack के साथ लग जाएगा, कभी DQ के साथ लग जाएगा, तो algorithm भी लग रहा है और data structure भी उज़ हो रहा है, तो इस algorithm को हम underrate कर देते हैं, और इसकी हम applications कम करते हैं, और मतारों, interviews में sliding window बहुत ही काम की algorithm है, direct application आती है sliding window की, तो sliding window की I think हमें applications बहुत अ अच्छे से होने लग जाए, तो sliding window is a great algorithm to do, now the next point is, दो string की algorithm है, यह हम पढ़ते नहीं है, generally बहुत मिस कर देते हैं, तो pattern searching की algorithm है, KMP algorithm and Z algorithm, मुझे लगते हैं बहुत काम की algorithm है, तो तुमसे कभी कोई algorithm as it is नहीं पूछेगा, बट उसमें एक concept है, कि Z array बनाना, KMP का array बनाना, वो LPS array होता है, prefix array करके काम की चीज होती है, वो बनाना होता है, वो जो concept है ना, वो बहुत जगे काम आता है, यह array कैसे बन रहा है, और वो चीज करीशे और application में काम आ जाएगे, तो ऐसे बहुत सारे questions होते हैं, कि दो string given है, उनको मिलके best palindrome कौन सी बन रही है, उसमें वो K KMP algorithm में जो तुम use कर रहे हैं, वो चीज काम आती है, तो ऐसे बहुत सारे questions होते हैं, जिसमें जो KMP और Z algorithm के पीछे जो काम होते हैं, जो पीछे हमने एक array बनाया था, तो make that algorithm, वो चीज हमारे बहुत जादा questions में काम आती है, तो इन दोना algorithm को अच्छे से समझ लेंगे, उनक करते हैं, और जो KMP and Z algorithm को हम पढ़ते ही नहीं है, उसको miss नहीं करेंगे, उसके पीछे क्या हुआ है, क्या concept use हो है, उसको अच्छे से पढ़ देंगे, and that will help us a lot in our interviews, तो यह सारे data sectional algorithm के अच्छे से practice कर लेना, dog given है, वहां जाके link पर जाओ, और बहुत सारे questions practice करो, और फोर ठीक है, चालो, good luck! वो पता है हमें क्यों नहीं चलेगा, जितना अच्छा होगा, उतना फायदा होगा, and the next point is, हमारे पास project होना ची एक resume पर, एक हो बट अच्छा हो, चाए android app हो, चाए website हो, चाए machine learning हो, एक हो, बट solid हो, next point is, communication skills ठीक्टा होनी चीए, पतलब ऐसा नहों कि हम बस solution सोच पाते है हम बता भी पाते हैं, हम communicate कर पाते हैं, that will help us a lot, last point but not the least, programming fundamentals like OS, DBMS, computer network, इनके basic knowledge होनी चीए, conceptual knowledge होनी चीए, interview में पूछ ले जाता है, तो जितना अच्छा होगा, उतना फायदा होगा, तो इन सब checkboxes को fill कर लो, और बढ़िया software engineer बनोगे, good luck, interesting project ideas के बारे मात करने वाला हूं, जिन में केवल data structures and algorithms की knowledge चाहिए, तो केवल data structures and algorithms की knowledge चाहिए, तो केवल data structures and algorithms से भी काफी-काफी interesting projects बनाया जा सकते हैं, और मैं वहीं बताने वाला हूं आज, तो end तक रहना, and you will get to know all of these projects, और अगर पसंद आए वीडियो तो मनें friends के साथ भ subscribe अबर चाहिए, तो चलो start करते हैं, पिदेवर first project ideas, तो पहला idea है यार, board games, जिसमें बहुत जादा data structures, advanced data structures नहीं चाहिए, 2D arrays की knowledge चाहिए, थोड़ी back tracking की knowledge चाहिए, तो जैसे 2048 game बना सकते हो, बहुत ही interesting game होता है, I think app में खेला होगा, नहीं खेला तो खेलो जाके, और उस this project ideas are language independent, तो C++ में बना सकते हो, Java में बना सकते हो, Javascript में बना सकते हो, किसी में बना सकते हो, Javascript में फायदा होता है, थोड़ा UI अच्छा मिल जाता है, वरना किसी में भी बना सकते हो, तो language की tension मत लेना, logic पर focus कता हो, तो 2048 का नहीं एक function होता है, कि एक move चली, तो क्या होग यार एक move कैसे होता है, उसके बीछे logic बता हो, तो interesting interview question हो सकते है, उसी time तुम्हें उस time सोचना पड़ेगा, तो ये 2048 गेम तो हम सब को बना लेनी चाहिए, काफे interesting होता है, to implement a single move, इसके लावा board games में हम Sudoku बना सकते हैं, कि Sudoku को एक fill करना है, हम numbers fill करेंगे, that will be there, बट उसमे interesting क्या कर सकते है, कि हर point पे is valid Sudoku, जो common backtracking का question है, वो use कर सकते है, since we have that knowledge, तो जैसी कोई user एक fill कर रहा है number, हम इस valid Sudoku पीछे से call कर देंगे, उसको बता देंगे, भाई तू सही कर रहा है, नहीं कर रहा है, उसको बता देंगे, अच्छे से, so that will be there, अब काफी interesting बन जाएगा, तो next project ideas पे चलते है, so next मेरे साब से Huffman Coding, Huffman Coding is the compression algorithm, जैसे हम file में लिखते हैं, और जब वो store होती है, तो file compression होता है, याना कम bytes लेते है, तो generally characters 1 या 2 byte ले रहे होता है, depending on the language, बर जब हम उसको compress करते हैं, तो characters की कम space लग जी होती है, अब उसकी पीछे algorithm है, हuffman Coding की, और य algorithm सबको implement करनी चाहिए, because इसमें सारे data structures यूज जाते है, trees यूज जाता है, priority queue यूज जाता है, hash में प्यूज जाता है, दो बारी hash में प्यूज हो रहा होता है, तो काफी interesting algorithm हो जाती है, तो हमने जो भी सीखा है, उसको हम implement कर पाते है, तो यह हuffman Coding वाली चीज तो बहुत अ learning data structures and algorithms, Huffman Coding से बहुत से learning होगी, the next idea you can work on is phone directory, जैसे contact list होती है, पहले A से हैं, फिर B से हैं, ऐसे हमारी contact list है, तो अगर हमें contact list बनानी है, हमारी phone directory बनानी है, तो उसके अंदर हम doubly link list से बनाते हैं, क्योंकि उसमें क्या-क्या function होता है, update करना है, कोई contact, delete करना link list में सान होत सकता है, तो काफे interesting operations आजाते हैं, और उसमें बहुत सारी चीजे कर सकते हो, variations बना सकते हो, कि यार पारेक के नाम से team phone number हो सकते हैं, तो वो एक ही में store कर लेंगे हैं, ऐसे-इसे different different चीजे हो सकते हैं, update करना पड़ सकता है, कि यह वाला phone number update करना है, तो you can implement different different operations in the phone directory, काफे interesting ह होता है, using double link list, और उसमें tree set का भी use कर सकते हो, hash set का भी use कर सकते हो, so that तुमारी चीजे optimize रहे हैं, एक optimized phone directory है, एक थोड़ा कम optimize है, तो optimize वाली पर focus करो, इसके बाद इसमें तो और interesting चीजे कर सकते हो, जैसे WhatsApp में होता है, frequently contacted list आता है, कि तुमने किस से recently जाधा चाट कर लो, उ RU cache में भी हम वही use कर रहे होते है, link list बगएरा, तो वहाँ पर जो user होता है, वह यहाँ पर भी apply कर सकते हो, तो एक phone directory का पूरा अच्छे से contact list बनाना, अच्छा खासा project हो सकता है, using only data structures and algorithms, है ना, तो यह बिलकुल अच्छे से try करना तो में मजा आएगा, और काफी सारी ची सब लोग खेला होता है, तो snake and ladder में क्या होता है कि हमें हर point पर हम बता सके कि मेरको dice की क्या चाहिए, one चाहिए, two चाहिए, three चाहिए, so that मैं end पर फटावट से पहुँचपा हूँ, तो BFS algorithm में पता होता है minimum number of moves required, कि हमें इस point बेर हमें आ जाना है, तो कितने minimum number of moves चाहिए, so तो dice की ना यह वाली move लेया, तो तो तेरको help होगी, तो फटावट से destination में पहुच पाया, अच्छा नहीं आई, फिर next time जटा नहीं, तो उस तें फिर बता दिया, तो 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 जल्दी से जल्दी वहाँ पर पहुच जाए, तो यह काफे interesting project बन सकता है, तो मैं एक मनलब मैंने किसी से पैसे लीए है, उसने किसी और से पैसे लीए है, फिर उसने किसी और से पैसे लिया, इसे बहुत ज़ादा लूपोल्स बन जाते है, तो splitwise क्या करता है, एक दम से बता देता है, तो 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 इसको देज़े जै, जो भी amount lump sum बचा वो उदर के साथ जिससे की cash flow minimum रहे एना ऐसे नो मैं उसको दे रहा हो फिर वो उसको दे रहा है तो cycle बहुत लंबी हो जाएगी एना तो splitwise handle it perfectly वो कैसे करता है मिन फ्लो टाइप की चीज़ होती है उसको यूज करता है कि हमारे पास बहुत सारे यूजर से उन्होंने एक दूसरी को पैसे दे रहा है अच्छा मुझे फटावट से बता दे किसको कितने पैसे देने है और फालतु का हम ऐसा नहीं हो रहा कि cash यहां भी जा रहा है पिर वहा कितने चाहिए अगर मुझे सोर्स से लेकर destination पर जाना है तो नाइट तरीके चल सकता है ऐसे कोछ इंटरस्टिंग चीज़े बना सकते हो अपने chess game में कि नाइट करना करते को यहां से यहां जाना है तो तो यह वाली चीज़े चल जैसे snake hand letter में करा तो user को यह बता दिया अग उससे तुम interesting graph algorithms का use करके अपने games में implement कर सकते हो ठीक है those can be the interesting games इसके अलावा last but not the least मेरे साब से जो तुम बहुत सारी algorithm सीखते हो like जैसे तुमने टावर अफनाई सीखा तो तुम क्या बना सकते हो interface बना सकते हो जिसके अंदर user ना input देगा कि टावर अफनाई में क्या है सोर rules होते है तो चार्ट इसके लिए कैसे चलता है उसको एक बरी करके दिखा जावा स्कृट में किसी तरह विजुलाइज कर दिया तो तुमने एक interface बना दिया अगर टावर अफनाई किसी को समझना है तो n equal to 4 डाला उसने और तुमने दिखा दिया कि यह कैसे चलता है that can be one thing ऐ कैसे चल रहा है तो different different algorithms में तुम क्या कर सकते हो यूजर से input लो और उसके corresponding जो मेरे को दिखाना है जो मेरे को करके दिखाना है वो मैं UI डिस्प्ले करो that you can make very very interesting different different algorithms like sorting algorithms ले सकते हो कि यार मैंने input लिया अब मैं इसमें दिखा रहा हो merge sort पीछे कैसे चल रहा है जिससे कि लोग को dry run करना easy हो बने insertion sort कैसे चल रहा है selection sort कैसे चल रहा है तो input ले और थोड़ा सा UI का use करके हमने दिखा दिखा दिया दिखो यह ऐसे चलता है तो algorithms के around हमने different different UI का use करके हम interesting projects बना सकते हैं कि हम user को दिखाएंगे देख insertion sort ऐसे चलता है देख classical algorithm ऐसे चलता है this you can make and this will be an again interesting project तुमारे पास जो algorithm तुन्हें पढ़ी कि उसको apply कर रहे हो और उसको दिखा भी पा रहे हो as a pleasing way on UI different different project ideas थे जो मैंने सोचे थे इसके अलावा तुम जैसे DP के algorithm होती है कॉपी सारे questions होते हैं जैसे मिन जम्स तू रीचेंड कि हर एरे में गिवन है अलग अलग पॉइंट में हमें पता है कि यहां से इतने जम्स ले सकते हैं तो क्या optimal वे होगा कि मैं फर्स पॉइंट से लास्ट पर पहुंच जाओ ऐसे तुम इंटरसिंग गेम्स बना सकते हो जो होता है कि अगर कि यहां से यहां जाना है तो क्या तुम पात्यूज करेगा हो ऐसे तुम DP के ग्रीडी के अलग ओर्स जो है उनको किस तरह यूई पर इंटेग्रेट करके इंटरसिंग बना सकते हैं यह ओवराल प्रजेट आइडिया जो तुम इंप्लिमेंट कर सकते हो मुझे लगता है ज कोप यूप इंप्लिमेंट इस जब कर लो तो यहां कमेंट बॉक्स में दिखाना अपना प्रजेट्ट यहां बेडिए विल बेरी वरी हपी तो वाच ओल अधिम और गूद फो दिस हाई मैसल पारिक है तो यह आज के सेशन में बात करने वाला हूं थ्री पॉइंट्स तो मेंटेन राइट अटिटूड वाइल लर्निंग डेडा स्क्टर्स और अल्कॉर्ट थम्स सबसे फर्स्ट पॉइंट है पहले अपना टाइम माउंट अटा दो लोग क्या करते पहली बनालते मुझे तो छे महिने में सीखना या चार महिने में सीखना अब उसकी विए से लर्निंग अच्छी होती नहीं फिर बाद में इंट्रिव्यू दे निकलेंगे तो अपने उपर से टाइम आउन अटाओ तॉपिक्स कर रहे हो पांसे शे घंटे देली दे रहे हो वह ठ कितना सीखूंगा उत्ता अच्छा बनुगा डेटा स्क्टर से लास्ट बाद अगर तुम फ्रेंड वगर आपस में तैयारी कर रहे होते हैं तो अगर उसका कोई टॉपिक हो गया जरूरी नहीं तुमारा अच्छा हो गया है अपनी तैयारी पे फोकस करो अपने अपने पर आपस आते हैं with a concern की सर मैं फाइनल यर में हूँ या मैं ग्राइजुए ओगया या मैं थर्ड यर में हूँ या इवन मैं सेकंड यर में हूँ और मैं अभी तक कुछ नहीं किया है क्या मैं बहुत लेट हो गया हूँ तो देखो इखो इस नवर तुलेट इस हमें जल्द जल्दी अब स्टार्ट करना है, जितना जल्दी स्टार्ट करेंगे, चीजे हमारे कंट्रोल में रहेंगे, उतना जादा अच्छे से गर बाएंगे, बट जस्ट विकाउज तुम अब फाइनल येर में हो, तुम अब जॉब नहीं निकाल सकते हो, तो we have enough examples, लोग फाइनल येर में शिरू करते हैं, आफ-कैंपस प्लेस्मेंट फोड देते हैं, या graduate होने के बाद, college के बाद शिरू की, आट-दस महीने लगे जॉब नहीं है, बट डेडिकरेटी आट-दस महीने काम किया, तो बड़िया जॉब लग गई, तो the answer here is, कि it's never too late, जल्दी शिरू करेंगे तो अच्छा रहेगा, बट अगर हम लेट हो चुके हैं, तो it's okay, अब आट-दस महीने डेडिकरेटी फाइट मारो, पक्के से बड़िया जॉब निकल जाएगी, okay, thank you. 7 tips to do really well in data structural guardraff interviews, किन चीजों का ध्यार लटना चाहिए हैं, right, मुझे लगता है बहुत ही जादा काम की वीडियो है, मेरा जो भी interviewing experience है, जितना भी मैंने फेस्बूक में लोगों को इंटव्यू किया है, Amazon में लोगों को इंटव्यू किया है, उसके basis पे मुझे जो लगता है, क्या to do's है, क्या not to do's है भी, वो हमने इस वीडियो में डालने की कोशिश की है, ठीक है, so if you are planning to go into interviews anytime in the next few years, तुम्हें लगता है कि तुम्हें वो करना है, तो बहुत जरूरी है कि हम यह चीज़े अभी जाननें, ताकि हम अपनी practice के दुरान भी इन चीजों का ध्यान रखें, ऐसा नहीं होता है कि हम वैसे तो दो साल ते आहीं करते हैं, तो हम किसी और तरीके से ब्याइब कर रहे हैं, इंटर्वी में गए और हम किसी और तरीके से ब्याइब कर शुन कर लेंगे, इसा नहीं होता है तो हमें practice के दुरान भी अच्छे से इन चीजों का ध्यान रखना है और फिर काम करना है, okay, so video केंट तक रुको, विष्टी दो बार के तरह, इस बार भी हमार पास bonus point है, so we will talk about that and we have Parikh with us, hi Parikh, hi Parikh, okay, so let me start with the first point, generally when there is an interview, if you think about an interview in which DA you are going to ask, this doesn't mean that you are sitting in the chair and you start in front, like this is a tree, this is a tree, this is a tree, this is a tree, no, what will happen, you will see in the resume, right, potentially one-two questions will ask you in the resume, that you will ask, so, so, whatever your resume is, please, please, understand it properly, what you have written, why you are writing, it is not written, so please, revise it, 3 years ago, I have done a project, but I have written a resume in the resume, so, yeah, something idea should happen, so, if you ask an interview, then you will give a little excuse, that you have 3 years ago, it is your responsibility, you have to get a little effort, focus, right, so, please, in the things, that, whatever we do, within the resume, we share everything, with the other who wrote, there will be confidence, and we will be talking better. I will be the slowest feature of this. टो इसी चीज़े लिखो टुमें अथी आती हो तुमने करा right गाइब एक चीज़ का और ध्यान लटना ने को इबड़ थे एक एपर उड़ी में प्रिया थे बहुत थे या थे रोग थे किया थे ने इंडेगा थे in the sense that so i started my programming journey in my second year i started learning this then sort of i moved into web development i worked on this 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 project that you have written in the resume, don't have to take all the projects but what is your resume, it should be a story line in your mind that you will run through that will be far more interesting rather than you just saying that this project is like if you're just showing that the sort of struggle you have gone through in learning these skills right like anybody who sort of reaches this sort of skill set you have to struggle completely so that struggle story you should sort of share that's going to be very very important so this is on the resume so let's move to generally the resume discussion after that basically we will start with the question so now what kind of thing should we give you a good luck to sort of get you to share the second point with us okay i think this is the like the problem mellie is na so interviewer problem deeta hai thudha asa time leeta hai ki ye given hai and given hai so basically us time the mark baut achse se chalna chahi humara na bilkul dhyan se question sunna hai jab tak samjh na a jayay usse obviously listen to them carefully perfectly pahle complete honne to then clarify karo kuch chijze ach haa pia hi puchna chahi huna na kya iske nanda duplicate elements ahenge kya kya aise aise chote mute question joh ho expert kar rha hai ki yaar go ye puchhe ga tab hi semjh me aega usko confidence aega ki is bhande ko question semjh me a gaya kai bari hami galti kar djetay hai we assume yari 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 puchha gaya woh assumption ke vise se hum bhoat hi galat solution pe chale jate to asking important corner test cases eek do example se pooch lo dekho ye example iska answer yehi hooga na tab ja ke tum solution souchna shiru karo pahle question bhoat acche se semjh lo uske bina solution attempt karne mat jana varnak gargad ho jai na right so anything you want to buy very fair point yeah very fair point right like so mene for example bhoat par logo ko dhekha hai ki mene kuchh kuchha aur woh bhai kuchh alaghi solution pe paonch gaya hai and kyun kyunki suna hi nahi dhyan se ab dhyan se nahi suna hai to yaar yeh siraf nahi ek man this also shows that ki tum nahi sunte ho dhyan se yaa phir jab am software development bhi karre honge right to problem ko samajhna in itself is a very big important task that you will have to usko dhyan se samjho even in the real world to agar tum yaha par nahi kar rahe ho to i am going to sort of make a judgment in my mind ki ye baad me bhi dhyan se sune ga nii aur aapne yaa bayli kuchh bhi karta raha tik hai to please question ko dhyan se suno and uske baad joe bhi clarifiki abh yaar obvious data tumshe koji kaari raha hai ki soting kar do to nahi karo ga na agar linkless reverse karni hai to usko thodhi tume example deke verify karo ga hai but asko hi ki yaar tree ko zig zag print karo haana toh mnlop mnlop mnjhe lagta hai ki pooch lena chahi ki yaar iska mnlop ye ye naa aisa toho nahi ye naa ye karna hai hume phir uske alawah kuchh or here pe kuchh point hai missing jaga pe kya karna hai kya ni karna hai like e questions pooch lene chahi hai so we will take 1-2 minit extra but in the end of that if we have reached another solution and then the interview has gone so I didn't ask you so I told you that it was so bad so that it was so bad it was so bad so that it will not come to 2-3 days so please keep this and this is a very important point ok so let me get to the third point right see one thing you have to understand we have to practice data actually we have to have a habit that a question came and now we have to think the best solution is we have to think we have to think the best solution but one thing you will have to realize is that the best solution don't get the best solution , if it will be the most bad and not get the best solution On this other hand, what should I say that the best solution we have to think whether the best solution नहीं है उसको शेर करो कि यार देखो इस तरह से तो होई जाएगा and इसकी time complexity इतनी होने वाली है let me think of a better solution a lot of times what will happen is interviewer तुमें बोलेगा नहीं इस से बेटर नहीं चाहिए यह ठीक है यह फिर बोलेगा कि हाट यह सोच लो but at least interviewer के दिमाग में अब तुम बेवकूफ नहीं हो तुम एक solution तो सोच पायो right उसको अब अगर वालो तुम second नहीं भी सोच पाते हो तो at least जब वापर जाएगा notes लिख रहा हो तो यह बोलेगा solve कर लिया था but best solution पे नहीं पहुच पाया extremely important please इसका तुम ध्यान रखो कि हमें solution देना है फिर दीरे-दीरे improve कर रहा है वो तुमें यह सब चीजे तुम सोच पाओगे कर पाओगे तुम्हार दिमाग जादा चल पाएगा अगर एक best solution होगा तो प्लीज इसका ध्यान रखो सीधा best solution की fight मत पारो जो solution दिमाग में आ रहा है एक बार तो बोल तो पारी कुछ आट करना चाहोंगे इसके बस एक चीज आट इंटर्विव देऊ और यू कम उप विधा new solution वह बहुत अमेजिंग इंप्रेशन देता है कि चलो best solution नहीं है बट यार इस बंदे ने कोई नया solution निकाल दिया चाहे वो recurrence सी निकाल दिया कुछ निकाल दिया जो उसको expected भी नहीं था तो वह और जादा बेटर इंप्रेशन देता है कि best solution से भी शैद बेटर देता है कि बंदा new solution सोच पाता है so just to add to them ऐसा नहीं है हर बार हमें best solution कोच नहीं है they are open to discussions they are open to new solutions and बहुत amazing feeling आती होने अगर तुम कुछ नया solution कता पाते है यह तो पारिक लेट नेक्स पॉइंट वाइशन है कि कहीं बरी क्या होता है like we discuss solution और कुछ लोगोना आदत होती है कि कोड करना शुरू कर देंगे तब सोचना शुरू करेंगे इसको ऐसे कर सकता हूं अच्छा यह तरीके solutions all करना शुरू कर दिया वह बहुत खराब impression देता है जब तक interviewer बोले ना कि यार चलो इसको कोड करते है तब तक तो उसके दिमाग में होता है मुझे इस टेस तक solution लेके जाना है तब ही उसको कोड करवाँगा और उसके पहले अगर तुम कोड करना शुरू कर दो उसने बोला नहीं है वह बहुत खराब impression देता है तो जब तक satisfied नहीं है वह तुम्हारे solution से वह तुमसे कोड नहीं करवाएगा तो जस्त मेक शूर वंस्वी रीज़ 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 तब हम उसको कोड करेंगे और इसी में बेसिकली टाइम तो तुम बताओगे और तुम्हें वह खराब बता दी कोड तो चोड़ वह आगी जाएगे कि ताइम कॉंप्लेक्सिटी का यडिये बंदे को मैं कैसे डिसक्स करूंगा इससे solution तो फर्स रीच आप टूट तो दसे पंदरा मिनिट मिलते है मैं और लास्ट पार्ट होता है पर उससे पहले पूरा थॉट प्रसेस रीचिंग आउट तो solution पे फोकस करो कोड की जल्दी मत पचाहूं राइट नहीं यह टाइम कॉंप्लेक्सिटी वाला तो यार बहुत ही ज़रूरी है तो पर एक्जापल आए मैंको अभी भी यार है मैं दो तिन केसिस जब मेरे हाथ कि बंदे ने कुछ solution दिया मैं उमीद कर रहा था कि वो इवेंचली order N पे पहुंचेगा उसने order N square solution दिया और मैंने उसको पुछा time complexity उसने बोला order N सोचा हो मैं क्या करूं मैं तो चालता हूं कि order N पे पहुंचेगा अभी तो order N square है और मैं इसको कैसे बोलू कि इसको इसको इंप्रूफ कर क्यों कि उसको बोले नी पार हो कि इंप्रूफ कर क्यों कि उसके खरावे तो बेजली मैं को उसका time spent करा बड़ा कि नहीं है तुमें इसको बहुत पार है साचो है और तो इसको बहुत इंपर बेलाइस करे को इंप्रेशन बटार की ने पर खराव बार हो यां कि आप कुछ नग खराव टेंट मैं डेने शिरुग्या तो यह पॉंट मुझे बहुत क्लिर हूद आए खरेमले बासको है कि आर चालो तुम कुछ सोच रहे हो जब तुम कुछ कर रहे हो अगर मान लो मैंने तुम से क्वेश्चन पूछा और तुम 15 मिनिट के लिए चुप होगे ब्लांग होगे तुम 15 बेने ब्लांग कुछ नहीं पता तुमारे दिमाग में चल रहे हैं अब फ़्र तुम उठके मुझे बोलोगे या नहीं ओपा रहा हूं या फिर तुम मुझे क्या मोलोगे हो गया इसको एसे से करके ऐसे करके शकर सकते हैं उठकें च्वाट वदे में बढ़ी आ रिख तो पंदरा मिनट्स वोचने के बाद बहुत ही सही है बट फॉस्ट वाना जो है जो बहुत सारे केसिस में होता है उसको तुम थोड़ा अवाइड कर सकते हो अगर तुम बोलोगे कि तुम क्या सोच्रेब और पुछ भी मत बोलो थोड़ा फिल्टर करके बोलो जो की दिमाग म आवाओ ऑठ हो लगा बावाओ रहो टहलो है थोड़ा की तो बुछ भी तुम चल रहा है बट जो भी तुम ऱीया हो तुम क्या सोच्रेब गयर, क्या निंन सोच्छ थोच्रे हो तुमे कुच खुच кिंच्जु कहितग जो हैं और उसको यूज यूज जारी इसको हाँ में बहुत जालव दहाम लगता है सो बेसिकी वट आम ट्राइंग को सब्सक्राइब करें हम जो सोच रहे हैं उसको थोड़ा दंग से भोला है कि देखो मेरे को लग रहा है ऐसे तो हो जाएगा पर एक्सेंपल आप सीन पीपल जो सोच लेते हैं बूट फोर सोच लिया थोड़ा बेटर भी सोच लिया बदा नहीं रहे क्यों बेस्ट की वेट कर रहे है यार बेस्ट आया तो बताएंगे ऐसे नहीं करना चाहिए जो भी आ रहा है उसको शेर करते रहो ताकि इंट्रवियर तुम्हें कुछ कुछ देता रहे और अगर उसके दिधा में रहा है भी नहीं जा रहे हो सकता है उसको नहीं चाहिए वेस्ट रही को जो तुम ने सोच आ है वहती हो कि यह और शी माइश को दो आजिए एंक यह और इसको कर दो इनका ध्यान रहना बहुत करो दो इनका दिद्रवियर बहुत करने आया तो अगर तो कुछ कुछ बताता रहेगा तो मैं तिरी help करके हम लोग मिलके best solution में पहुँच जाएगे और वो सबसे perfect interview होता है कि ऐसा नहीं है वो expect कर रहा है कि बदब एक्डम से पहुँच जोगे तुम कुछ कुछ बताओगे वो तुम्हें हें देगा and you will eventually reach out to the best solution. चीक है यह तो हो गया पॉइंट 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 करने की बारी आती है तो कोड क्वालिटी भी काफी important parameter होता है इंटर्वीव में जब आफ्टर इंटर्वीव मार्क्स जेते हैं तो उस पर होता है problem solving कैसे थी ए और थाट प्रसेस था एक important point होता है code quality और और I think हो सकता है तुम best solution पहुच चाहा और अगर तुम बारे code quality अच्छा नहीं है तो बहुत खराब impression जाता है और स्वेशली जैसे competitive farming करते हैं उसके दर हम variable name से बहुत ध्यान नहीं देते तो बहुत गंदा-गंदा code लिखने चीटू कर देते हैं और तो इंटर्वीव में जाते हैं तुम्हारे variable names कैसे use करें हैं तुमने repetitive code तो नहीं लिखा मतब अगर कोई इस palindrome use हो रहा है तुमारा इसा होता है कि यार assume करो इस palindrome चलो ठीक है मैं assume करता हो तुम्हें आता होगा assume करो एक इस palindrome function है तुम उपर उसको में define करो but use that function तो अगर functional code होता है वो बहुत अच्छे से तुमारा अच्छा लगता है code in terms of code quality and indentation right मतलब ऐसा नहीं करते हैं कि कैसी बस code लगके जल्दी हो है in terms of code quality right right absolutely and I think this sort of does go into the next step as well and अगर तुम code quality बहुत अच्छे से maintain करोगे तो next step तुम्हारे लेह साल हो जाएगा जो की बहुत जादा important है next step is क्या तुमने जो code लिखा तुमने उसको test किया के नहीं किया मैं बता रहा हो as an interviewer बहुत ही annoying होता है जब एक बंदा कुछ नहीं ब क्यों यार मतलब मतलब मैं टेस्टर रूंगे तुम्हारे कोड के लिए करो ना फुद से थोड़ा तो टेस्ट करो पुछ एक एक एक्जैंपल लेकर रन करके देख लो कि ठीक चल रहा है नहीं चल रहा है so please dry run your code right that's extremely important मैं बता रहा हो अगर तुम्हारी code quality अच्छी होगी अगर उसको पांच मिनट एक्स्टर लग रहे हैं समझने में तो तुम्हारे पांच मिनट जा रहे है वह तुम्हा उत्रही टाइम देगा चालेस मिन पर तालेस मिन वह तुम्हारे देगा अगर दो क्रेशन पूछ पारा क्योंकि उसको समझने में टाइम नग रहा तो तुम्हारी प्राव्लम नहीं है हैं सो मेक शॉर डाइम चाहर लेखैंड हम रजार गारा तुम्हारा तुम राइम टोपन देखा ले राइरण कर लेता हूं चेह कि अगरवान तो एंटव्यर तुम्हारा नहीं बोल रही जरुक्शाइए पक्रें हो तूम्हारी चाह साथ चाहरा है वह और प्रुछ नहारी सिरभ अगर तुम भोल कि देती हो यहां नहीं आता हूं तो जरूरी निया है करना पड़ेगा वो तुम्हे बना ले हैं मोस् लाइग आखर अगर कोड से होगा तो अमना कर देगा और भी रांग द्राइन करने से निकाल में यह यह और और गलती निकलती है तो बहुत ही अच् communication कैसे maintain करनी है हमें उसके बाद time complexity का कैसे ध्यान रखना है हमें code quality का ध्यान रखना है हमें dry run करना है right like so this is like a life cycle that you will go through in an interview तो प्लीज ध्यान रखो इन सब चीज़ों का बहुत जादा इंपोनित है and as I promised one bonus point that I want to share with you all is देखो बहुत सारी त्यारी कर लोगे इन points का भी ध्यान रखोगे बट फिर भी हो सकता है कि interview अच्छा नहीं हो क्या है यार interview बताब दो question आएंगी अब नहीं हो एस all बुस्दिन यार हो सकता है नहीं हो तो कोई फरक नहीं पड़ता प्लीज खुद पे फाल्तु स्ट्रेस मड़ डालो यूनीड तो रेलाइज बहुत बढ़िया बढ़िया कंपनीज है एक कंपनी में नहीं होने से कोई फरक नहीं पड़ता most of the people I talk to जो बढ़िया बढ़िया जगार जॉप कर रहे है मैं तो बता ग़म्नार हो सबके फरकिके करें फिर गेंदेख्शिं फिर फिर यहां पर हो गया वट उससे क्या फरक पड़ता है थीज जगए पिर इंटविया किस सब्हुता है फाइली हो गया फाइली अच्छी जगापर गया तो प्लीज दो नाट गेट डिसाटेंट अगर एक आदा इंट्वी अच्छा नहीं जाता है समझने ही पुशिश करो क्यों अच्छा नहीं गया क्या चीज़ पर काम करने की जरू होता है पांच साथ इंट्व्यू के बाद अगर पुछ कुछ चीज़े सीखते रोगे तो इं सही जाएंगे डिसाट इंट्व्यू अगर हम अच्छे से त्यारी कर लेंगे और उसके बाद इन चीजों का हम इंट्व्यू में ध्याद रखेंगे ऑके थांक्यू सो मच पारिक बहुत मजा है मुझे यह पूरा डिस्केशन करने में और थांक्यू एव्रिवन अगर यह सालों के राउन के ले जाते हैं तो वो लोग हमें किस बेसिस पर जच करते हैं और वह थांक्या है तो प्लीज एंट तक देख वाई वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी तुम्हें इन यूर प्रपरेशन आस वेल अगर प्रपरेशन के दरान भी हम इन चीजों क अगर यहीं सब्सक्राता है तो इसको क्या है मैं सब्सक्राइब सर्फ पारेखं से सॉच पारेए कि यार इसमें क्या-क्या एंच केसि लोंगे इसको कैसे मैं सॉल्व कर सोब्ढ़ करूं तुम धंके में solution उसके उपर सोच पा रहा हो that is one of the most important parts that they are looking to see कि अगर तुम्हारे पास finally जब तुम जोईन करते हो विची कंपनी को तुम्हारे पर स कोई पॉलम आई तुम उसके धंके solutions with keeping in mind all the edge cases all the different scenarios जिस case में घरबड हो सकती है सब कुछ सोच के तुम क्या अच्छे से काम कर पा रहे हो या नहीं कर पा रहे हो so that is the primary thing that they are looking for the second thing that these companies are looking for is क्या तुम्हारे solution optimized है क्या जो भी तुम solution बना रहे हो उसमें तुम सोच पा रहे हो कि यार या अच्छा solution है या नहीं है ये बुना solution है इसको और कैसे improve कर सकते है ये सब thinking हमारे अंदर बहुत जादा clear हो जी है specifically यहाँ पर वो लोग तुम से पूछेंगे time complexity, space complexity this is all about thinking the right solution, thinking the optimized solutions बहुत जादा important है फिर से because देखो तुमने solution दे दिया बड़ वो अच्छा नहीं है, वो slow है so that is still better than not giving a solution, at least दे तो दिया कुछ तो दिया, but अगर तुम उसके ओपर और वो करके और अच्छा solution निकाल पाते हो तुम ऐसा solution निकाल पाते हो जो कि actually fast भी होगा तो बहुत जादा helpful होगा ये तुमारे overall impression के लिए जो तुम उस interview पर डालने वाले है so specifically what I am trying to say is पहले पाते में तुम्हें वोड़ाता problem solving वो कैसे आएगी? बहुत सारी practice करके आएगी ठीक है? तो हमें बहुत सारी practice करना होगा जिता जादा practice करेंगे उत्ती type की problems का हमें idea हो जाएगा कि इस type की problem के अंदर हम इस तरह से सोचते हैं exact problems हमें याद होना ही जुरूद नहीं है but at least हमें बहुत सारे तरीके बता होगे कि हम problems को कैसे कैसे solve कर सकते हैं बहुत सारी practice करेंगे तो उससे होगा second चीज़ जो कि मैं बोल रहा हूँ सिरफ problem solve करना is not enough we need to get to the right solutions so जब भी तुम खुद से code करते हो तो यार प्लीज हमेशा time complexity के बारे में सोचो सिरफ ये मत सोचो कि मेरा एक online IDE है मैंने submit किया और वो हो गया that's not enough online IDE ने तो submission हो ले लिया तुमारा ठीक है मतलब तुमारा code बढ़िया है but कितना अच्छा है interview में मानलो तुमने best solution दे दिया but that is not going to be enough interview तुमसे पूछे का कि भाई इसकी time complexity क्या है और तुमें पता होना चाहिए कि उसकी time complexity क्या है ठीक है so सिरफ अच्छे solution निकाल पाना is not enough हमें time complexity का concept बहुत जादा clear होना चाहिए उसके ओपर हमें अच्छे से पकड़ होना चाहिए हमारी कि हम उसको अच्छे solve कर पा रहे है so that is the second thing that we need to look at third thing that becomes very very important is basically taking feedback देखो जब भी तुम eventually एक company में काम करते हो जॉब करते हो तुम अकेले नहीं काम कर रहे हो तुमारे पास आसपास बहुत साह लोग होते है तुमें बाकी लोग की सुननी होती है तुमें बाकी लोगों से सीखना होता है और जब तुम अगर तुम धंग से सुनते नहीं हो चीजों को तुम धंग से feedback नहीं लेते हो तो तुम लोग की बाते सुनकर खुद को improve नहीं कर पाऊ so that is an extremely important part that is being tested in these interviews as well क्या हो रहा होगा मैंने तो बढ़िया सोचा है ये तो ऐसे होई जाएगा दूसरा क्या होता है लोग उस टांग पे एक बार pause लेते है और फिर सोचते हैं कि interviewer क्या बोल रहा है फिर या तो interviewer को बोलते है नहीं मैंने इसके मारे में सोचा है I think ऐसे handle हो जाएगा do you think that is correct या पर बोलेंगे कि अरे thank you so much I think this makes sense मैं ये कवर नहीं करा तर let me think about this so by default तुमारा nature ये नहीं होना चाहिए कि यार मैं defensive हो जाऊँ मैं like मैंने जो बनाया है मैं उसको लेकि इतना जादा protective हो गया हो अब कि तू कुछ feedback देगा तु मैं अपने गार्ड्स खड़े कर लुगा और मैं ते को धंसे रिस्पॉंद नहीं करुगा so it's extremely important that we take feedback the right way we are able to take feedback and take that feedback take those hints and move towards the right direction तुमसे कुछ कुछ पूछ रहा है तो obviously उसको तो आता है ना अगर वो तुम्हे कुछ hint दे रहा है कुछ feedback दे रहा है तो please उसको लो फटा-फट से और आगे की तरफ move करो बहुत ज़्यादा ज़ुरी है so it's very very important subtle होता है बहुत but I have seen many interviewers के end में notes में लिखा होता है कि ये बंदा feedback को धंसे receptive नहीं है धंसे लेता नहीं है feedback को और वो बहुत बड़ा negative point हो जाता है so please इसका हमें ध्यान लगना है ठीक है so fourth thing that we need to take care of is the code quality ये ना जब तक तक तुम्हें एक्ट्ट इंट्व्यूस में नहीं जाते तुम्हें पता नहीं चलता है online काम करकर कि क्या अधपड़ दे है बस code चलना चीए चल गया तो भग बड़ी है बट उसके अंदर आप जो नाम रख्या है variables के वो a,b,c,d,e,ij,kl, i1,i2,i3,k,1,k,2,k,3 ये सब चल रहे हैं यार ये सब नहीं चले है ठीक है धंक से code लिखना पड़ेगा interviewer को समझ में आना चीए variable name अच्छे होने चीए functions धंक से बने होने चीए split करके लिखो जितना ज़्यादा code को तुम कर सकते हो तुम्हारे लिए भी असान होगा समझना उस code को समझाना बहुत असान होगा तुम्हारे लिए and overall readability improve हो जाएगी ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है for an interviewer to feel कि तुम ready हो एक actual organization में code करने के लिए अपने laptop में तो करते रहें है ठीक है that is okay but एक real organization में काम करने के लिए तुम्हे code quality पे तो बहुत अच्छे से काम करना ही होगा बहुत ज़्यादा important point है बहुत सारे लोग इसके अंदर मार खा जाते है अच्छे से problem solving की होती है अच्छे से time complexity पता होता है सब कुछ अच्छे से करते है but code लिखते time को अपनी खराब आदत को ठीक नहीं कर पाते खराब आदत कैसे आती है competitive programming करते time गंदे गंदे variable codes यूज किया होता है अब वो actual code लिखते time हम घर बढ़ाता है you need to realize धंग से करना जाहर जरूरी है एक दो मिनट अगर एक्स्टा भी लब जाएंगे तो कोई problem होती है इस सिनारियो में तो कोई problem होती है इंटर्व्यू के अंदर कोई problem होती है ठीक है? बस राइट? मना चेक करके भी नहीं देखा एक बार भी dry run करके नहीं देखा एक बार भी दुबारा पढ़के नहीं देखा कि यार मैंने जो लिखा है वो ठीक है कि नहीं है इतना जादा confidence नहीं होना चाहिए घुत के ओपर है ना? मतलग थोड़ा सा तो एक बार हमें पॉस लेके बोल देना चाहिए कि I think I'm done, let me quickly go through this and review this, test this बहुत जादा जरूरी है प्लीज इसको ढंग से किया करो इसको भी interviewer बहुत जादा फरक परता है interviewer बहुत देख रहे होते हैं कि तुमने इसको अच्हे से किया के नहीं किया कि तुम टेस्ट कर रहे हो के नहीं कर रहे हो otherwise क्या होगा i.b. interviewer को तुम्हें बढ़ेगा आरे देखी है इसमें तरह नहीं चल रहा कि इसमें तुमने नहीं चलेगा now that itself is a bad impression, right? तुम्हारी रिस्पॉंसिबिलिटी है कि उसको टेस्ट करो तो प्लीज उसको ढंग से टेस्ट कर लो तभी हमें आगे बढ़ना चाहिए तभी हमें इंटेवियर को बुलना चाहिए कि मेरा काम हो चुका है यह बोल तो चाहिए पहले कि यार मेने कोट कर दिया है मैं टेस्ट कर रहा हूँ हरा बट यह मत करो कि यार मेरा हो गया देख लो बस हरा इसके बाद मैं दो चीज़े बता रहा हूँ तुम्हें सटल सी जो की बहुत जादा इंपॉटेंट है जो जनली कोई ध्यान देता है एक यह पोईंट है एक पोईंट है attitude हम जनली सोचते नहीं है इतना जादा बट सामने वाले को बहुत ज़दा फरक पड़ता है जो से attitude as in in general are you being nice are you being humble or not right like are you for example saying things like कि यार यह तो बहुत असान है या फिर लोग कुछ आता नहीं है इसलिए मैं चेंज करना जाता हूं these are sort of things that you say which might be true but you need to find nice ways to say this धंक से बोलना बहुत जरूरी है इसलिए मेरी current company तो बहुत ही बखवास है and मेरी current company में ये problem है पिश्ली company में ये problem बहुत बड़ा red flag होता है मेरे लिए because एक company है जो चल रही है एक और इसलिए company थी जो चल रही थी और तुम्हें हर जगे पे problem है तो there is a chance, मैं नहीं बोल रहा हूं, हो सकता है company हरा हूं but there is a chance कि तुम में problem है then I have to be very very careful about that so ये जो attitude हम दिखाते है like it's we have to be very careful about how we are behaving in the interview and attitude ऐसा भी नहीं होना चाहिए कि यार मुझसे तो नहीं होना equation next दो, क्यों दो next, मुझे ये करवाना है कर भाही बैटके so you need to give up कर देने वाला attitude या फिर बहुत negative attitude ये बहुत problematic होता है and बहुत सारे interviewers इस वज़े से भी fail कर देते है which I think is absolutely fair कर देना चाहिए because finally एक बंदे को बहुत कुछ आता है, बहुत बढ़ी है but काम तो उसे करवा बढ़ेगा बाकी लोग के साथ so if attitude अच्छा नहीं है तो that's gonna be a big family the last thing that I want to talk about is do you have interest in the company that you are interviewing for start-ups को तो बहुत ज़दा फरक परता है, बड़ी companies को भी बहुत परता है या तुम्हें छोटी किसी start-up में काम करना है, किसी बड़ी company में काम करना है, तुम्हें education में काम करना है कोई reason है क्या तुम्हारे पास कि तुम मेरे पास अप्वाएगा हो सकता नहीं भी हो तो थोड़ा सोच के जाओ कि तुम क्यूं करना चाहते रहे आपने काम तुम्हें थोड़ा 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 अच्छा अंसर निकाल लो because if you have real interest in the company that really helps as I am saying right, like अगर तुम्हें actual passion है actual interest है तुम्हें काम करना है तो उस company के लिए भी वह बहत positive है कि या ये बहत Nth हु है बहत excited है आपासत काम करने के लिए इसको consider कर लेते हैं so what I am saying is on this point, having the right questions to ask at the end of the interview having the right sort of questions to understand more about the company is extremely important and along with that, questions like why do you want to apply to this company इससे जीजों का answer हमारे पस होना चाहिए हमारे पसा answer होना चाहिए कि ये company के बारे में थोड़ा पता करके जाओ पहले से, to show that you are actually Nth about this company नहीं तुम्हें एक से company में actually interest है ये again, एक factor है जो कि interviewers को देखते हैं वोलों हमेशा whether that is something that they score you or not right, देखो, सब कुछ basically ये कोई machine तो है नहीं, ये interviewer है जो तुम्हें rate करेगा तो ये सब चीजों से बहुत जादा impact पढ़ जाता है उनके perception पे उनका perception तुम्हारी तरफ क्या है उससे बहुत जादा फ़रक पढ़ जाता है So, इसका बहुत जादा में ध्याना करव रहेगा अब अगर तुम्हें सोचोगे तो मैंने तुम्हें बेसिकली साथ चीजों में चार चीजे थोड़ी टेकनिकल बूली है One thing I am saying is Problem Solving पे work करो Time Complexity Optimization Code Quality Testing Being able to find edge cases And 3 I have said soft things Which are very important Keeping a positive attitude Showing strong interest in the company Showing strong interest in the company And being able to take feedback And then accordingly change your stance Being able to move towards the right direction Is extremely important Please इन चीजों का बहुत अच्छे से ध्याम रखना बहुत ज़्यादा Help करेगी अगर तुम सोच भी लोगे ना दिमाग में कहिन लिख भी लोगे कि मेरेको इन साथ चीजों का ध्याम रखना है पहले तीन चार चीज़े If I am solving a problem फिर basically मेरेको अगर कोई मुझसे attitude वाले HR type questions पूछे जाने है तो मुझे किस तरह से respond करना है मुझे किस type के questions पूछने है इन सब चीजों का अगर तुम ध्यान रखोगे तो overall chances of you clearing those interviews will become far higher Okay? Thank you so much I hope तुम्हें वीडियो अच्छी लगी अगर अच्छी लगी तो प्लीज लाइक कर दो अपने दोस्तों का शेयर कर दो अगर तुम्हें लगता है कि कुछ मैंने मिस्स किया है तो प्लीज comment भी कर दो और बिसकस करते है comment box में Okay? Thank you पांच चीज़े डिसकस करने वाला हूं और अगर यह पांच चीज़े मुझे पहले पता होती है तो मैं और बेटर वे में डिड़ा स्क्रेस पढ़ पाता मैं और जल्दी वे में कर पाता और आउटपुट भी बहुत सही नहीं करता तो बेसिकली यह पांच चीज ऐसी है जो तुम गलतिया ना करों वो पूर एक्स्पीजन शेयर करने वाला हो सो दाट यू गेट तो नो था बेस्ट वी ओफ लर्निंग डेटा स्क्राइब करने वाला हूं तो स्टेट अलेंड वीडियो अगर पसंद आए वीडियो तो लाइक और शेयर भी कर देना अपने फ्रेंड्स के साथ जिससे कि वो लोग भी गलतिया ना करें और डेफिनेटली सब्सक्राइब हो जाना है तो फर्स्ट निंग से साथ करते हैं सबसे पहले डेटा सेक्टर्स पढ़ने से पहले मैं यह बोला चाहूंगा जब मैंने स्टार्ट करा था तो एक मैं बहुत अंडर कॉन्फिटेंट बंदा था मतलब जैसे मैं कॉलेज में था तो बहुत सारे लोग थे जिन्हों ने इलेवेंट इन टॉल्थ में पढ़के आयो थे प्रोग्रामिंग और मैं हमेशा उनके सामने एकदम बोली नहीं पाता था जैसे कुछ डिसकस हो रहा है कुछ सिमिस्टर क combat के बार बाहर है मैं अगर पढ़के आयो हो और वो लो응 सेम सिस पढ़के आयो है और वो लो लो पुछ बोल रहें हम लोग डिसकस करें तो हमेशा मैं उनकी बातjak लेता था, because मेरे अंदर ही हमेशा था यार उन्होंने पहले से सीख कर आयव है, तो वही सही होगे, but what I have learnt after that is, कि यार बहुत जगे मह सही होता था, वो लोग गलत होते थे, तो मुझे बहुत बाद में यार यह लोग जो 11th and 12th पे पढ़के आया होते हैं, वो बिलकुल almost nothing होता है, है ना, basically जो interviews में पूछा जा रहा है, वो अलग लेवल की चीज़े पूछी जाती, 11th and 12th तो बिलकुल बच्चा है उनके सामने, है ना, तो उस चीज़ से तो बिलकुल मत जारो, अपना confidence हाई रखो, कि सामने वाले ने 11th and 12th पे पढ़ावा है, कोई फरक नहीं पढ़ता है, कुछ भी है वो, वो जो आज हम पढ़ने जाएंगे वो बेसिकली दूती नके का काम है, तो उस से बिलकुल मत जारो, अपना confidence हाई रखना, अपनी preparation पर ध्यान देना, दूसरे ने क्या कर रखा है, क्या नी कर रखा है, उस पर बिलकुल मत ध्यान देना, अपना confidence हाई रखना, और से बिलकुल फरख नहीं पड़ता, अपनी preparation पर ध्यान दो और बहुत अच्छा करोगे, डेटा स्टेल कर रखा है, तो जब हम कोड करते हैं, यह मैंने क्या कर रहा था, शुरू में जब 4-5 महीने थे, तो मैं अपने local editor पर कोड कर था था, कि यार मैंने कर लिया, और चल रहा है, and I move forward, मतलब मैं कहीं submit ही मारता था, online compiler पर, कि यार मेरा code को ही check कर ले, कि test case पर सही चल रहा है, तो जो 4-5 महीने मैंने बात सीखा ना, तो मैंको फिर किसी ने बोला, भाई, तो चेक क्यों नहीं कर रहा है, मैं बता रहा है, तेरी बहुत सारे cases पर फटे का code, और आट-9 महीने में खिच गई थी, वो गलती मत करना, साथ-साथ submit करो, feedback मिले, उस पर ठीक करो, वो improvement होना बहुत जरूरी है, उसी से होगी, submit करो, जब तक वो accepted नहीं आ जाए, उस question में लगे रहा है, वो accepted के बिना नहीं होगा, बहुत लोग मुझ से बोलते हैं कि sir, मैंने तो अपने लोकल पर चला लिया, सही चल रहा है, बढ़ यह online compiler में नहीं चल रहा, क्या उसमें को issue है, क्या, यार online compiler में issue नहीं होता है, हमारे code में issue होता है, हमें अपनी ego side अतनी होती, और यह मैंने भी गलती करी थी, यार वो submit करना online platform पे बहुत जरूरी है, उसके बिना हमारे क चीज़ों को check करना पड़ा था, फिर उसके बाद बहुत से learning होई थी, अच्छा है, इसको ऐसे way में करना था, मैं यह गलती कर रहा था, वो चीज़े मुझे submit करने के बाद ही पता लगी और इसलिए मैं तुम्हें बोल रहा हूं, उसको lightly मत देना, submitting code and checking code की वो हर test case के लिए वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है, थर्ड पॉइंट पर चलते हैं, जो बहुत important है, तो यार एक चीज़ जो मुझे हमेशा से लगती थी, तो मैं basically जब preparation कर रहा था, तो classes में जाता था, तो वहाँ पर मुझे ऐसा लगता था, personally कि मैं ही हूँ जो solutions नहीं सोच पा तो यार बहुत एक डर बैट जाता है, कि यार मैं ही नहीं सोच पा रहा क्या solution, और यह मेरे को उस ताइम कोई बोल देता ना कि ऐसा नहीं है, बहुत सारे लोग solutions नहीं सोच पाते, जो actually learning करना चाता है, उसके दिमाग में, शुरू में solutions नहीं आते, आज नहीं आरे ना solution, त तेरे solution आने लग जाए, तो मेरे को एक senior नहीं कहा कि यार, it's important तुम 6 महीने लगे रहा हो, after 6 months देखियो कि तेरे को solution आ रहे नहीं, perseverance is बहुत important है, यह ना, शायद आज तेर में वो talent नहीं है, potential नहीं कि to solve questions, बट अगर तू 6 महीने लग के कर लेगा, तो तेरे पास भी वो potential आजाएगा, to solve questions, और ऐसा हुआ, जब मैंने अगले 6 महीने, 7 महीने, lucky data success करा, तो मेरे पास confidence आ गया, मैं questions को solve करने लग गया, और वो मेरे अंदर एक strong power अगई, confidence आ गया, कि अब मैं problem solve कर सकता, उसके बाद मैंने Amazon में निकाली, तो overall मैंने data success में बहुत अच्छा करा, लगे रहोगे, तो 6 महीने बाद तुम बहुत बेटर stage पर होगे, problem solving, तो यह गलती मत सोचना, कि यार मैं ही नहीं सोच पाता, solution बहुत गलत चीज़ है, बहुत लोग नहीं सोच पाते, और अगर कुछ लोग सोच पारे, वो शायद आद सोच पारे, तुम आज नहीं सोच प होगे, and you will become creating data structures algorithms, अब next point पर चलते है, जो अगे बहुत important point है, तो जब मैंने तयारी करी थी, I think मैंने structured content से तयारी करी थी, कि arrays के, सीखा पहले, फिर arrays के questions कर लिए, फिर string सीखा, strings के questions कर लिए, linkless सीखा, linkless के questions कर लिए, queues, trees, ऐसे practice कर लिए, तो ऐसे मैंने 200 से 300 questions कर लिए थ अब जैसी कोई नय question आता है, और यह तुम लोग भी face करते होंगे, तो तुमें समझी नहीं आता, यह कैसे solve करना है question, क्यों, क्योंकि तुमने हमेशा से कैसे question solve करना है, अच्छा Q का question है, तो Q ही use होगा, पहली ही पता है Q use होगा, priority Q का question, अच्छा priority Q ही use होगा, तो हमेशा स जब हम चूरो में, देखो, बिल्कुल करो, उस चीजी तुमें समझ में आएगा कि कहा priority क्यों लगेगा, क्यों लगेगा, but after doing those 200-300 questions, एक next 100 questions, random questions करने की बहुत ज़्यादा ज़रुत है, वो तुमें सिखाएगा, इस question में sliding window algorithm लगीगी, यह question dynamic programming से हो जाएगा, यह question priority Q से हो हमें, वना समझ ही नहीं आएगा कि किस question में कौन सा algorithm लगाना है या कौन सा data structure लगाना है, तो मैंने यह करा था, मैंने मतलब जब प्रैक्टिस कर ली 200-300 questions कर ली है, अब random question आता था, मेरे खोडर लग जाता था, होई नहीं आव तो question मैं सोच ही नहीं पा रहा, क्यों कि उसके माल मेंने 100 questions आचे practice नहीं करें, जिन में randomly सोचना है, and that is most important, data structure सीखना तो important है, but apply करना उससे ज्यादा important है, interview में applications पूछी जाएगे, वो तुम्हें नहीं बताने माला यह क्यों का question है, यह priority क्यों का question है, वो तुम्हें एक random question देगा और वहां सोचना है, तो after those 200-300 questions हमें 100 questions next अच्छे से बनाने है, to crack those questions है, मतलब, to have that confidence की कोई भी नहीं question आता है, तो में को डर नहीं लगता, और वो तब ही जाएगा, अगर तुम्हें 100 questions, random questions practice कर लोगे, तो यह गलती मत करना, एक structured content से सीखो, but after that practice random 100 questions है, तो मेरे को, मतलब, मेरे को college के friends बगरा, सब लोग बोलते थ उन्होंने बोला, यार, interview में, best solution ही देना होता है, तब भी acceptance होती है, तो मैंने क्या करा, जब मैं solutions सोच रहा हूँ, तो मेरा एक ही जगे दिमाग जा रहा है, शूरू में, मैं किसी तरीके solution में नहीं पहुच रहा हूँ, कोई भी solution पर, मैं क्या सूच रहा हूँ, best solution से सूच और ये मेरे साथ हूँ, जब मैं questions प्राक्टिस कर रहा था, तो best solution एक दम दिमाग में आता नहीं था, विकॉज मैं अपने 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 समय लगा था, यार, अब जब सीख लिया है, तो अब होने लगेंगे ना, best solution डारेकली सोचते है, dynamic programming, direct iterative solution लगाते है, बढ़ नहीं हो रहे थे questions, क्यों नहीं हो रहे थे, क्योंकि वो base अच्छे से setup नहीं है, वो तब ही हाएगा, जब तुम एक question को देखो, उसको किसी भी तरह पहले solve करो, have that thinking, पहले तो इसको किसी भी तरह solve कर दो, directly best solution का दिमाग मत लगा, constraints को देखते है, उससे समझ में आया तो order in लगेगा, order in social लग जाते है, यार, interview में ऐसे नहीं होता है, interview में concerns नहीं आते है, interview में क्या आते है, question दिया जाता है, तो सबसे पहले practice करो कि मैंने देख लिया, और इसको ऐसे तरीके से तो पक्का solve कर सकते हैं, और जब वो देख लोगे न, तब तुमें realize होगा, यार इसमें मैं ये एक्स्टा काम कर रहा हूँ, order of n क्यूब है, ये कर दूँगा, तो order of n square हो जाएगा, sorting लगा दूँगा, तो शायद n log n में हो जाएगा, ये चीज़े तब आएंगी जब तुम पहले उसको किसी भी तेरे solve कर दो, फिर you will realize तुम क्या extra काम कर रहे हो, फिर you will realize क्या कुछ sorting से कुछ हो जाएगा, फिर तुम उसमें further optimize कर पा हो गया, n log n भी ज्यादा लग रहा है, n में further move कर सकते हैं, but approach ही होनी चाहिए, पहले solution को किसी भी तेरे solve करो, फिर realize होगा, ये गलती कर रहे है, ये extra काम लग रहे है, फिर उसको बचाओ, that is how you will start reaching the best solution, हमेशा ही इसा होगा, directly best solution सोचने की कोशिश मत करना, नहीं हो पाएंगी question solve, तो मैंने ये गलती करी थी, तुम मत करना, try to have ego side रखे कि पहले किसी भी तरे solve करो, और फिर धीरे धीरे उसको best solution बचा दूँ, उससे बहुत amazing learning होगी, उससे बहुत amazing improvement होगी, तो मैंने ये 5 चीज़े तुम मैं को repeat करना बढ़ा था कुछ कुछ काम, शायद मैं better way से सीख पाता और मैं शायद output, मतलब confidence, confidently सीख पाता, अभी मैंने क्या सीखा थोड़ा सा, under confident होके सीखा था, बट दीरे दीरे पहुंच गए, लगे रहे, perseverance रखी तो, पहुंच गए उस्टेज पे, बट शायद और better त में जो तुमारे लिए better work करती है, please share in the comment box, I will be happy to hear that, like and share जरूर कर दो प्रेंच के साथ, subscribe भी कर दो channel को, and thank you so much, but good bye.